शाम साढ़े सात बजे Mona Chaudhary बंगले पर पहुँची थी। पारसनाथ बंगले पर ही मौजूद था। वो नहा धोकर कपड़े बदले कॉफ़ी पी रहा था। बूढ़ी आया ने उसे कॉफ़ी बनाकर दी थी। उसने साथ में कुछ खाने को भी पूछा था, परंतु पारसनाथ ने मना कर दिया था। वो बंगले के ऊपरी भाग में बने ड्राइंग रूम में बैठा था। पारसनाथ और Mona Chaudhary की नज़रें मिली। महाजन नहीं आया? Mona Chaudhary पल भर के लिए वहाँ ठिठकी। आता ही होगा। पारसनाथ ने कॉफ़ी का घूंट भरते हुए बोला। Mona Chaudhary वहाँ से चली गई। पंद्रह मिनट बाद वहाँ महाजन आ पहुँचा, चेहरे पर गंभीरता फैली थी। बेबी आ चुकी है ना? बाहर उसकी कार खड़ी है। पारसनाथ ने सहमति में सिर हिलाया। तो मैं पूछ रही थी, मैं अभी नहा कर आया। सोचो में डूबा महाजन वहाँ से चला गया, जबकि पारसनाथ का चेहरा सपाट नज़र आ रहा था, परंतु उसकी आँखें बहुत कुछ कह रही थी। बीस मिनट बाद वो सब ड्राइंग रूम में बैठे कॉफ़ी की चुस्कियाँ ले रहे थे। सबके चेहरों पर गंभीरता फैली थी। बैंक में डकैती करने की कोई समस्या नहीं है, Mona Chaudhary ने गंभीर स्वर में कहा। हमें सिर्फ़ लॉकर का ताला खोलने वाला आदमी, पारसनाथ ने कहना चाहा। वैसा आदमी मेरे पास है, आते वक्त उसे मैं फ़ोन कर चुकी हूँ। जब तक मैं नहीं कहती तब तक वो कोई दूसरा काम हाथ में नहीं लेगा। क्या नाम है इस ताला तोड़ वाले का? राधु, Mona Chaudhary ने बताया। महाजन ने कॉफ़ी का घूंट भरते हुए पहलू बदला। हमें एक्सपर्ट आदमी चाहिए जो ये काम जल्द से जल्द कुछ मिनटों में पूरा कर सके, पारसनाथ ने कहा। राधु मेरा विश्वासी आदमी है, पारसनाथ ने कॉफ़ी का घूंट भरा। Mona Chaudhary ने भी घूंट भरा और महाजन को देखा। यह साधारण सी डकैती है, महाजन बेचैनी भरे स्वर में बोला। हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं उस मुकुट को पाने। तो <clears throat> Mona Chaudhary गंभीर थी। हम वहाँ सब कुछ देख आए, योजना भी बन जाएगी। बैंक में घुस जाना कोई बड़ी, मैं बैंक में घुसने की योजना बना चुकी हूँ, Mona Chaudhary ने कहा। डकैती की योजना? हाँ। तो तुम अपनी कह लो बेबी, महाजन ने परेशान स्वर में कहा। मैं अपनी बात फिर कहूँगा। तुम शायद देवराज चौहान की बात करना चाहते हो, पारसनाथ ने गंभीर स्वर में कहा। यही बात है, Mona Chaudhary मुस्कुराई। मेरे ख्याल में पहले एक मुद्दे पर बात हो जाए, उसके बाद मैं आगे की बात करूँगा, महाजन ने कहा। हमें भी देवराज चौहान का ध्यान, मैंने पहले ही कहा है कि डकैती कोई बड़ी नहीं है, ये हम आसानी से कर सकते हैं। तुम बताओ क्या योजना बनाई तुमने? Mona Chaudhary ने कॉफ़ी का घूंट भरा, फिर बोली, इस बार शनिवार इतवार को बैंक बंद है। आमतौर पर डकैती करने वाला शनिवार का दिन चुनेगा। चूँकि हमारे रास्ते में देवराज चौहान खड़ा है, कहीं वहाँ पर निगाह न रख रहा हो। ऐसे में यह काम हम कल शाम को करेंगे। कल? महाजन चौंका। पारसनाथ भी संभल कर बैठ गया। हाँ, राधु लॉकर रूम में होगा, वो मुकुट को तिरसठ नंबर लॉकर से निकाल चुका होगा। हमें सिर्फ उसे वहाँ से बाहर निकालना होगा। राधु लॉकर को कैसे खोल पाएगा?
दिन में शाम तीन बजे के बाद राधु लॉकर की सीढ़ियाँ उतरकर लॉकर रूम में जाएगा और दीवार के साथ खड़ी लॉकरों की कतार के पीछे, किसी भी कतार के पीछे वो छुप जाएगा। जब बैंक बंद हो जाएगा, बैंक वाले सब चले जाएँगे तो हम फ़ोन पर राधु को खबर कर देंगे और तब राधु तिरसठ नंबर लॉकर खोलकर उसमें पड़ा वो मुकुट निकाल सकेगा। और हम उसे बाहर कैसे लाएँगे? पारसनाथ ने पूछा। लॉकर रूम के दोनों तरफ़ बेसमेंट में दुकानें हैं, एक तरफ़ साड़ी की दुकान, दूसरी तरफ़ फ़ोटो स्टेट की दुकान। किसी भी दीवार तरफ़ से दीवार में से एक रास्ता बनाकर हम राधु को बाहर निकाल सकते हैं। मेरे ख्याल में इस काम में हमें बीस से तीस मिनट का समय लगना चाहिए। दीवार टूटने का थोड़ा बहुत शोर भी होगा जो बाहर तक जाएगा ही, पारसनाथ बोला। वहाँ बाहर भी लोग आ जा रहे होंगे। हाँ इस बात का मुझे ध्यान है, मोना चौधरी ने सिर हिलाकर कहा। मैंने इस बात का भी इंतज़ाम कर लिया है। साड़ी की दुकान या फ़ोटो स्टेट की दुकान रात करीब दस बजे के आसपास बंद होती है। तो ये हम सोच लेंगे कि हमें किस तरफ़ से जाकर बैंक के भीतर प्रवेश करना है। मोना चौधरी ने पुनः कहा, उस तरफ़ रात को साढ़े दस बजे दो रेड़ियाँ पहुँचेंगी। एक में बदरपुर भरा होगा, दूसरे में रेता। उनके ऊपर तीन सीमेंट की बोरियाँ रखी हैं जहाँ हमने काम करना है। उसके बाद बदरपुर, रेता और सीमेंट की बोरियाँ उतार दी जाएँगी। तब तक रघु नीचे वाली सीढ़ियों के शटर के ताले खोल चुका होगा। किसी को शक भी नहीं होगा कि क्या हो रहा है। कोई पूछे तो इतना ही कहना कि मालिक ने रिपेयर का काम सौंपा है। मालिक अभी यहीं थे, अभी फिर आएँगे। हमें ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ़ आधा घंटा चाहिए इधर की दीवार तोड़कर उधर से राधु को निकालने के लिए। बदरपुर, रेता, सीमेंट की बोरियाँ लाएगा कौन? महाजन ने पूछा। राधु लाएगा, मैं उससे बात कर लूँगी। राधु कैसे लाएगा? वो तो लॉकर में बंद होगा तो। मेरा मतलब है कि सारे इंतज़ाम वही करेगा और लाने वाले रिक्शे वालों से हमें मिलवा देगा। तुम्हें एक बार राधु से बात कर लेनी चाहिए। राधु से बात हो जाएगी, मैं अभी जाऊँगी राधु से मिलने। उस गली में रात का चौकीदार भी होगा। जो भी मिले यही कहना कि मालिक ये काम करवा रहे हैं, अभी यहीं थे और अभी खाना खाकर आने वाले हैं। वो मान जाएगा? उसे मानना ही पड़ेगा, काम तो उसके सामने ही हो रहा होगा, मोना चौधरी ने कहा। शोरूम के भीतर तुम लोग उस दीवार को तोड़ने में लगे हो, ये बात वो चौकीदार भी देख लेगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हम कह सकते हैं कि मालिक ने ऐसा करने को कहा है। तुम्हारा मतलब है कि हम मजदूर बनकर काम करेंगे, पारसनाथ ने कहा। हाँ, तुम्हारे दूसरे कपड़े गाड़ियों में पड़े होंगे, काम के बाद तुम लोग कपड़े बदल लेना। महाजन से हिलाता क्या उठा। तुम किस तरफ़ से बैंक के लॉकर हॉल में प्रवेश करना चाहती हो? ये बात पारसनाथ से पूछ लो तो ज़्यादा बेहतर होगा। महाजन ने पारसनाथ को देखा। पारसनाथ शांत स्वर में बोला, हम साड़ी वाले शोरूम से भीतर प्रवेश करेंगे। फ़ोटो स्टेट वाले से नहीं? नहीं। पारसनाथ ने इनकार में सिर हिलाया। उसके बेसमेंट में यहाँ से हमें लॉकर रूम में जाना है, वहाँ फ़ोटो स्टेट की बहुत भारी मशीन रखी हुई है। उसको हटाने में हमारे तीस चालीस मिनट बर्बाद हो जाएँगे। जबकि साड़ी वाले शोरूम की तरफ़ वाली दीवार पर सिर्फ़ लकड़ी के दो तीन फट्टे हैं, जो कि हथौड़ी की दो तीन चोटों में ही अलग हो जाएँगे। तो ये निश्चित रहा कि हम साड़ी वाले शोरूम से ही भीतर जाएँगे। पारसनाथ ने सहमति से सिर हिलाया। बेबी, तुम्हें अभी राधु से जाकर मिलना होगा। ये बातें खत्म हो जाएँ, फिर मैं राधु से मिलने जाऊँगी, मोना चौधरी ने कहा। महाजन मोना चौधरी से क्या होता? अब तुम्हारी बात खत्म? हाँ, मोना चौधरी गंभीर सी दिखी। तो देवराज चौहान की बात कर लें? एकाएक मोना चौधरी के जबड़े खिंच गए।
देवराज चौहान तो एक दिन मेरे हाथों से ही मरेगा। सर में दरिंदगी भरी हुई थी। इस समय मरने मारने की बात नहीं हो रही, महाजन गंभीर स्वर में बोला। मोना चौधरी ने कठोर निगाहों से महाजन को देखा। तुम अपने पर काबू पाओ, महाजन पारसनाथ ने कहा। हम देवराज चौहान की बात कर रहे हैं। मोना चौधरी ने दो चार गहरी साँसें ली। तनाव कुछ कम हुआ तो मोना चौधरी बोली, ये पहली बार हुआ है कि देवराज चौहान मेरे रास्ते एक हो गए। वो भी कल या परसों किसी भी दिन डकैती कर सकता है, महाजन ने कहा। ऐसा संयोग से हो सकता है, पारसनाथ ने सपाट स्वर में कहा। सही कहा तुमने। ऐसे सहयोग में, ऐसे सहयोग से नहीं हो सकता। देवराज चौहान भी ऐसी ही बात कर रहा था। वो जानना चाहता था कि मुझे किसने ये काम सौंपा, परंतु मैंने घोरपड़े का नाम बताने से इनकार कर दिया। उसे कुछ भी बताना ठीक नहीं समझा। मोना चौधरी ने विचारों में डूबे कहा, अगर मैं उस घोरपड़े का नाम बता देती तो मुझे उस जुगल किशोर के बारे में बता देता, जिसने घोरपड़े को ये काम सौंपा था। तो क्या जुगल किशोर को देवराज चौहान जानता है? हाँ जानता है वो जुगल किशोर को। फिर तो तुम्हें जुगल किशोर के बारे में जान लेना चाहिए था। घोरपड़े के बारे में बताकर महाजन ने कुछ नहीं कहा। क्या पता देवराज चौहान के मन में क्या चल रहा हो? कहीं वो जाकर घोरपड़े की गर्दन पकड़ ले तो? मोना चौधरी बोली। हो सकता है वो घोरपड़े ही हो जिसने देवराज चौहान को भी यही काम सौंप दिया हो, पारसनाथ बोला। शायद तभी देवराज चौहान उस इंसान का नाम जानना चाहता हो, महाजन ने कहना चाहा। मोना चौधरी फ़ोन निकालते हुए बोली, मुझे घोरपड़े से बात करनी होगी। मोना चौधरी ने गंभीर स्वर में कहा, वो तुम्हें सच बता देगा? सच उसे बताना होगा, वरना वो भी जानता है कि जो मैं पूछ रही हूँ उसका सच मेरे सामने आ ही जाएगा। घोरपड़े का नंबर मिलाया, दूसरी तरफ़ बैल जाने लगी। तीसरी बैल पर ही घोरपड़े की आवाज़ मोना चौधरी के कानों में पड़ी। हेलो मोना चौधरी, काम हो रहा है ना? तुमने देवराज चौहान को भी इस काम में लगाया है? मोना चौधरी की आवाज़ तीखी हो गई। तू कैसे जानी कि मेरी बात का जवाब दे? हाँ लगाया। पहले मैंने उस ऊपर फंदा, पहले मैंने उस पर फंदा डाला, फिर थारे को बताया कि ये बात तुमने मुझे क्यों नहीं बताई कि मोना मोना चौधरी ने दांत बीच कर कहना चाहा। इसी को ब, बताने में क्या फ़र्क पड़ता है मोनो मोना चौधरी? तूने अपना काम करना देवराज चौहान अपना काम करो पर अब मुझे इतना तो विश्वास आ गया हो कि वो मुकुट मेरे को मिल जाए हो। तू लाए हो या देवराज चौहान लाए हो? और पड़ेगा सर मोना चौधरी के कानों में पड़ा। सालों ने बाकेलाल राठौर के टोन डाल दिए। तेरे को पता है आज बैंक में वो अपने साथियों के साथ मौजूद था और मैं अपने साथियों के साथ। हमारी मुलाकात भी हुई। तो इसमें बुरा क्या है? वो जुगल किशोर के बारे में जानता है। क्या? देवराज चौहान जुगल किशोर के बारे में जानता है? घोरपड़े का हैरानी भरा सर कानों में पड़ा। हाँ वो जानता है। उसने जुगल किशोर के बारे में तुम्हें बताया? वो तुम्हारा नाम जानने के बाद जुगल किशोर का नाम बताने को तैयार था और मैंने मेरा नाम? घोरपड़े घबरा गया। मेरा नाम उसे मत बताना, नहीं तो वो मुझे खा जाएगा। अभी तक तो मैंने नहीं बताया। मोना चौधरी के ऑटो से सोच भरी आवाज़ निकली। आगे भी मत बताना। मोना चौधरी ने कुछ नहीं कहा। सुना तूने? आगे भी मत बताना, समझो?
आगे का पता नहीं क्या होगा। कहने के साथ ही मोना चौधरी ने फ़ोन बंद कर दिया। महाजन पारसनाथ की निगाह मोना चौधरी पर थी। घोरपड़े ने ही देवराज चौहान को इस काम पर लगाया है, मोना चौधरी ने कहा। जुगल किशोर इस काम के बदले पाँच करोड़ उसे एडवांस दे चुका है। और भी करोड़ों की रकम जुगल किशोर घोरपड़े के हाथ में तब रखेगा जब वो उसे मुकुट देगा। ऐसे में घोरपड़े के दिमाग पर सिर्फ़ करोड़ों छाए हुए हैं। और उसने जो हमारा काम खराब कर दिया, पारसनाथ बोला। उसने देवराज चौहान का भी काम खराब कर दिया। हम उसे वो मुकुट नहीं ले जाने देंगे और वो हमें मुकुट नहीं ले जाने देगा, मोना चौधरी ने सपाट स्वर में कहा। हमें कोई ऐसी तरकीब सोचनी चाहिए जिससे वो मुकुट हमारे हाथ आ जाए, महाजन बोला। ऐसी ही तरकीब देवराज चौहान भी सोच रहा होगा, पारसनाथ ने महाजन को देखा। महाजन ने पारसनाथ को देखकर गहरी सांस ली, फिर क्या उठा। लेकिन देवराज चौहान हमसे पार हो जाने का रास्ता फिर भी टटोल नहीं पाया होगा। जैसे कि अब हम दो राहों पर खड़े हैं, परंतु कदम किसी भी तरफ़ नहीं उठ रहे। मोना चौधरी ने बैल मारकर बूढ़ी अम्मा को कॉफ़ी और लाने को कहा। महाजन और पारसनाथ की निगाह मोना चौधरी पर थी। मोना चौधरी के चेहरे पर सोच के भाव नाच रहे थे। क्या सोच रही हो? पारसनाथ ने पूछा। सब कुछ। मोना चौधरी की निगाह पारसनाथ के चेहरे पर जा टिकी, खासतौर से जुगल किशोर के बारे में। आखिर ये बंदा कौन हो सकता है जिसे देवराज चौहान जानता हो? तो वो पुराना बंदा ही होगा, पारसनाथ। मोना चौधरी ने सोच भरे स्वर में कहा, और हमने इस जुगल किशोर का नाम भी नहीं सुना। महाजन ने मोना चौधरी को देखा। ज़रूरी तो नहीं कि हम महाराजनी भी जाने, पारसनाथ ने कहा। मोना चौधरी दोनों को देखकर क्या उठी, देवराज चौहान हमें वो मुकुट नहीं ले जाने देगा। बिल्कुल, महाजन क्या उठा, और हमें दे, हम भी देवराज चौहान को मुकुट नहीं ले जाने देंगे। दोनों के सिर हिले। देवराज चौहान के मन में इस समय यही बात आ रही होगी। मोना चौधरी बोली, पक्का। महाजन बोला, देवराज चौहान भी इस वक्त यही सोच रहा होगा। अब एक ही बात सामने आती है। क्या? पारसनाथ की आँखें सुकड़ी। हम दोनों घोरपड़े के लिए काम कर रहे हैं, तो वो मुकुट हम में से किसी के भी हाथ लगे, जाना तो घोरपड़े के पास ही है। मैं समझा नहीं, महाजन बोला, जबकि पारसनाथ की आँखें सिकुड़ चुकी थी। हमें और देवराज चौहान को मिलकर एक साथ ये काम करना चाहिए। मोना चौधरी क्या उठी। महाजन को तीव्र झटका लगा। पारसनाथ ने बेचैनी से पहलू बदला। हम और देवराज चौहान मिलकर काम करें? पारसनाथ के होंठों से निकला। कैसे संभव है? अगर हम घोरपड़े के लिए काम कर रहे हैं तो हमें इसी तरह काम करना होगा। तभी बूढ़ी अम्मा कॉफ़ी के प्याले रखकर वहाँ से चली गई। उन्होंने कॉफ़ी के प्याले उठाकर घूंट भरे। तुम अजीब सी बात कर रही हो बेबी, देवराज चौहान के साथ काम करना। महाजन, अगर काम पूरा करना है तो इसी तरह ही काम पूरा किया जा सकता है, वरना काम किसी भी तरह से पूरा नहीं हो सकता। अब ये काम करने के लिए सोचो कि काम करना है या नहीं करना है। मोना चौधरी ने गंभीर स्वर में कहा। काम तो हो गई मोना चौधरी, पारसनाथ ने कहा। तो फिर इसके लिए देवराज चौहान से बात करना ज़रूरी है कि क्या वो भी घोरपड़े के लिए काम करना चाहता है? अगर करना चाहता है तो उसे भी हमारे साथ मिलकर काम करना होगा।
नहीं माना तो? महाजन ने कॉफ़ी का घूंट भरा। तो तब भी हम कल रात को काम करने जा रहे हैं। देवराज चौहान उसके साथ ही कल हमारे काम में ज़रूर अड़चन डालेंगे और हमें उनसे निपटना होगा। मोना चौधरी के चेहरे पर भरपूर शक्ति आ गई थी। देवराज चौहान से निपटना? पारसनाथ ने कहा। मुकाबला बराबरी का होगा, कोई भी जीत नहीं सकेगा। मुकुट वैसे का वैसे ही धरा रह जाएगा। हमें समझदारी से काम लेना चाहिए ताकि हम लोग समझदारी से काम लेते हुए ही तो हम देवराज चौहान से बात करने की सोच रहे। ठीक इसी वक्त महाजन के फ़ोन की घंटी बज उठी। महाजन ने मोबाइल निकाल कर उस पर आया फ़ोन नंबर देखा। अगले पल महाजन चौंका। स्क्रीन पर जगमोहन लिखा नज़र आ रहा था। ये तो जगमोहन का फ़ोन है, महाजन के होठों से निकला। जगमोहन का? पारसनाथ की आंखें सिकुड़ी। तो देवराज चौहान पहले ही सोच चुका है कि अब उसे क्या करना है। मोना चौधरी ने गंभीर स्वर में कहा, क्या मतलब? महाजन ने मोना चौधरी को देखा। वो इस नतीजे पर पहुंच चुका है कि उसे इस काम में हमारी ज़रूरत है। फ़ोन बजे जा रहा था। तुम कॉल रिसीव करो, मोना चौधरी ने कहा। तभी फ़ोन की बेल बंद हो गई। महाजन हाथ में तभी फ़ोन को देखता रहा, फिर बोला, क्या देवराज चौहान के पास तुम्हारा नंबर नहीं है? है। हम सबके पास एक दूसरे का नंबर है। मोना चौधरी ने सिर हिलाया। तो देवराज चौहान तुम्हें भी फ़ोन कर सकता था, फिर मेरे को ही क्यों? वो हम में से किसी को भी करे, बात तो एक ही है। तू वापस जगमोहन को फ़ोन कर। लेकिन बेबी, हमें इस बारे में भी सोचना है कि क्या देवराज चौहान हमसे डकैती में मिलकर हमारे साथ ठीक तरह से चलेगा? वो मुझसे जो कहेगा वैसे ही चलेगा, मोना चौधरी बोली। अगर वैसे नहीं चला तो? मुझे पूरा विश्वास है कि मुझसे झगड़ा नहीं लेना चाहेगा, कुछ रास्तों को बदल करके। तुम फ़ोन करो जगमोहन को, पारसनाथ ने कहा। पर तुम एक गलती कर चुकी हो मोना चौधरी। क्या? मोना चौधरी की आंखें सुकड़ी। बैंक में जब तुमसे जुगल किशोर के बारे में बताने से पहले तुमसे जानना चाहता था कि ये काम तुम्हें किसने सौंपा है, तो तुम यूं ही किसी का नाम बता देती। इसमें कम से कम हमें जुगल किशोर के बारे में तो मालूम हो जाता। मोना चौधरी के होठों पर मुस्कान हो गई। पारसनाथ ने गहरी सांस लेकर मुंह घुमा लिया। तो क्या बाद में देवराज चौहान को पता नहीं चलता कि मैंने उससे झूठ कहा था? पता चलता तो चल जाता, हमें तो जुगल किशोर के बारे में मालूम हो जाता कि, और देवराज चौहान का विश्वास मुझ पर से उठ जाता कि मुझे झूठ बोलना भी आता है। महाजन कुछ नहीं कह सका। काम हम बुरे ज़रूर करते हैं, परंतु शराफत के साथ करते हैं। अगर हम झूठ बोलेंगे तो सच ही ख़त्म हो जाएगा महाजन। महाजन की उंगलियां कीपैड पर घूमी। मैं जगमोहन का नंबर मिला रहा हूँ। मोना चौधरी और पारसनाथ खामोश रहे। महाजन ने फ़ोन कान से लगा लिया। दूसरी तरफ बेल जाने लगी थी। अगले ही पल जगमोहन का शांत स्वर महाजन के कानों में पड़ा। महाजन बोल। महाजन का लहजा सामान्य था। मोना चौधरी तेरे पास है? हाँ। ज़रा उसे फ़ोन दो। तो मोना चौधरी के फ़ोन पर भी फ़ोन कर सकते? क्या मैं फ़ोन बंद कर दूँ? जगमोहन के जगमोहन के कानों में पड़ने वाले स्वर में कोई भाव नहीं था। लेकर महाजन ने फ़ोन मोना चौधरी की तरफ बढ़ाया। मोना चौधरी ने फ़ोन लिया और बोली, कहो, मैं बोल रहा हूँ। मोना चौधरी के कानों में देवराज चौहान की आवाज़ पड़ी।
बोलो देवराज चौहान। मोना चौधरी ने सामान्य स्वर में कहा, तुम शायद डकैती नहीं कर पा रही होगी। डकैती मुश्किल नहीं है तो मुश्किल तुम हो जो मेरे रास्ते में आ खड़े हुए हो। मेरी समस्या मुझे आ रही है। देवराज चौहान का सर मोना चौधरी के कानों में पड़ा। तुम गड़बड़ कर सकती हो। अगर तुम्हारा फ़ोन नहीं आता तो मैं तुम्हें फ़ोन करने वाली थी, मोना चौधरी ने कहा। क्यों? हमें मिलकर काम करना, लेकिन उससे पहले हमें आपस में कई बातें करनी होंगी। सवाल मन में रखकर एक साथ काम नहीं हो सकता। कैसा सवाल? तुम किसके कहने पर काम कर रहे हो? उसी के कहने पर जिसके कहने पर तुम ये काम कर रहे हो। कौन है वो? उधर से देवराज चौहान ने पूछा। जुगल किशोर कौन है? पहले तुम उसके बारे में बताओ जिसके कहने पर तुम काम कर रही हो। महाजन और पारसनाथ की नज़रें मोना चौधरी के गंभीर चेहरे पर थी। इसके लिए हमें मिलना होगा, मोना चौधरी ने कहा। कहाँ मिलती हो? अकेले आओगे? मेरे साथ मेरे चार लोग होंगे। चार कौन? तुम दो के साथ ही। बाकेलाल राठौर और रुस्तम राव भी मेरे साथ है। देवराज चौहान का सर मोना चौधरी के कानों में पड़ा। फिर तो तुम पाँच हो। ऐसे में मेरा ही तुम्हारे पास आना ठीक होगा। महाजन और पारसनाथ पारसनाथ के साथ। आ जाओ। बंगले पर हो? हाँ देवराज चौहान ने शांत स्वर में कहा। हम एक घंटे के भीतर पहुँचे। कहने के साथ ही मोना चौधरी ने फ़ोन करके महाजन की तरफ़ बढ़ा दिया। पारसनाथ क्या उठा? तो हम जा रहे हैं देवराज चौहान के बंगले पर। हाँ मोना चौधरी के चेहरे पर सोच के भाव नाच रहे थे। तुम उसे घोरपड़े के बारे में बताओगी? महाजन ने पूछा। अगर जुगल किशोर के बारे में जानना है तो उसे घोरपड़े के बारे में बताना होगा, मोना चौधरी ने कहा। अगर देवराज चौहान ने घोरपड़े की गर्दन थाम ली तो? ये बात मैं घोरपड़े के बारे में बताने से पहले देवराज चौहान से कर लूँगी कि वो घोरपड़े को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। महाजन गंभीर निगाहों से मोना चौधरी को देखता रहा। तुम उसके पाँच कहने की बात कह रही थी? पारसनाथ ने पूछा। वहाँ बाके और रुस्तम राव भी हैं। दोनों बहुत खतरनाक हैं, महाजन के ऑटो से निकला। मोना चौधरी मुस्कुराई। तुम वहाँ पर अपने पर काबू रखना, बेबी। काबू रखना? मोना चौधरी ने महाजन को देखा। हाँ देवराज चौहान के मन में हमने जगह बनानी है कि वो हमारे साथ मिल सके, ना कि उसका फ़ोन ही आ जाने का मतलब है कि वो हमसे मिलने को तैयार है, मोना चौधरी ने कहा। मेरे कहने का मतलब था कि वहाँ पर तुम्हें देवराज चौहान की आवाज़ में कोई कमी हो सकती है जो कि तुम्हें पसंद नहीं है। ऐसे में तुम्हें समझदारी से काम लेना होगा। कोई झगड़ा फसाद नहीं करना है तुम्हें। तुम्हें सिर्फ़ इसी काम की तरफ़ ध्यान देना है, महाजन बोला। पारसनाथ के चेहरे पर मुस्कान उभर आई। मोना चौधरी भी मुस्कुरा पड़ी। मैं देवराज चौहान से मिलने क्यों जा रही हूँ, ये बात तुम जानते हो ना? महाजन ने सिर हिलाया। तो इस मौके पर वही काम होगा, मैं वहाँ कोई फसाद करने नहीं जा रही। देवराज चौहान का भी तुम्हें ध्यान रखना है, क्योंकि वो भी तुमसे मिलना चाहता है। वो इस वजह से मिलना चाहता है कि हमें अपने साथ मिलाए। बिना वो किसी भी तरह से डकैती नहीं कर सकता, पारसनाथ ने कहा। यही बात हमारे साथ भी है, मोना चौधरी कह उठी। क्या देवराज चौहान के साथ मिलकर काम करना ठीक रहेगा हमारे लिए? पारसनाथ ने पूछा। अगर वो घोरपड़े के लिए काम कर रहा है तो फिर उससे मिलकर काम करना कोई बुराई नहीं है, मोना चौधरी ने कहा।
और वो सच में हमसे कोई धोखा कर रहा हो? पारसनाथ ने सपाट स्वर में पूछा। तो इसका जवाब उसे डबल धोखे से मिलेगा। मोना चौधरी का चेहरा खूंखारता से भर उठा। तो हमें ये मानकर चलना है कि वो किसी धोखे के तहत अपने साथ मिला रहा है। महाजन की निगाह पारसनाथ के चेहरे पर जा टिकी। तुमने कैसे कह दी इतनी बड़ी बात? मोना चौधरी ने पूछा। मैं सोचता हूँ देवराज चौहान किसी प्लानिंग के तहत हम अपने हमें अपने साथ मिला रहा हो और काम होते ही हमें झटका दे दे, या ऐसा कोई भी प्लान हो सकता है देवराज चौहान का। वो देवराज चौहान है, हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए। पारसनाथ की निगाह मोना चौधरी पर थी। तुम कहना क्या चाहते हो? महाजन के माथे पर बल उभरा है। सीधी सी बात कही है तुमसे। तुम्हारा मतलब है कि देवराज चौहान को वो मुकुट चाहिए, वो घोरपड़े के लिए काम नहीं कर रहा है। ये भी हो सकता है। जैसे कि मोना चौधरी ठहर कर बोली, हम मुकुट लेना चाहें परंतु देवराज चौहान घोरपड़े को ना दे मुकुट। बिल्कुल, लेकिन हम तो घोरपड़े के लिए काम कर रहे हैं, मोना चौधरी ने कहा। तो देवराज चौहान घोरपड़े के लिए क्यों काम कर रहा है? पारसनाथ बोला। ये मुझे नहीं मालूम। मोना चौधरी ने महाजन की तरफ़ देखा। घोरपड़े को फ़ोन करके पूछो ये बात। पारसनाथ ने कहा, नहीं, इस बात का उत्तर देवराज चौहान ही देगा। वही बताएगा कि वो क्यों घोरपड़े के लिए काम कर रहा है। कुछ पल उनके बीच शांति रही। चलो अब, मोना चौधरी उठ खड़ी हुई। डकैती के दौरान वो पाँच लोग होंगे और हम तीन। महाजन ने दोनों को देखा। तो अगर कोई गड़बड़ हो गई तो वो हम पर भारी पड़, वहाँ पर दो फायर हवा में खाली चल जाएँ तो डकैती वहीं की वहीं रह जाएगी, मोना चौधरी ने कहा। इसलिए डकैती के दौरान कोई भी गड़बड़ नहीं होगी। अगर डकैती हुई तो। मोना चौधरी के दांत भिज गए थे। पारसनाथ और महाजन भी खड़े हो गए थे। दोनों के चेहरे गंभीर हुए पड़े थे। हम चल तो रहे हैं देवराज चौहान के यहाँ, परंतु कह नहीं सकते कि वहाँ क्या होगा, पारसनाथ ने कहा। देखते हैं, महाजन गंभीर था। इतना मुझे यकीन है कि देवराज हमसे कोई धोखाधड़ी नहीं करेगा। करेगा तो जल्दी मरेगा भी वो। मोना चौधरी के दांत भिज गए। महाजन और पारसनाथ की आँखें मिली, परंतु वो खामोश रहे, गंभीर रहे। तीनों वहाँ से बाहर निकलते चले गए। अर्जुन भारद्वाज पंडित बंसल तब से ही अपनी कारों के भीतर बैठे हुए थे। बाहर वो इसलिए नहीं निकले थे कि चौथी कार में जुगल किशोर मौजूद था। वो नहीं चाहते थे कि जुगल किशोर को उनकी मौजूदगी के बारे में मालूम हो। कई घंटे उन्होंने इसी तरह बिता दिए थे। बंगले से बाहर कोई नहीं निकला था। अलबत्ता उन सबके आने के एक घंटे बाद कार में दो लोगों को भीतर जाते देखा था। वो दोनों बांके और रुस्तम थे, जिन्हें उनमें से कोई भी नहीं जानता था। जुगल किशोर कार में बैठा रहा तो अर्जुन भारद्वाज भी कार से बाहर नहीं निकला। फिर दस पैंतालीस पर एक कार बंगले में प्रवेश करती दिखी। बंगले के गेट के बीस फुट दूरी पर स्ट्रीट लाइट पड़ रही थी और बंगले के गेट पर दाएँ बाएँ रोशनी के बल्ब जल रहे थे। ऐसे में जब कार बंगले में प्रवेश कर रही थी तब उसकी निगाह कार के भीतर पड़ी। आधे मिनट के लिए कार के भीतर बैठे चेहरे चमके। वो मोना चौधरी, महाजन और पारसनाथ के चेहरे थे। अर्जुन भारद्वाज बुरी तरह चौंका। मोना चौधरी का देवराज चौहान क्या यहाँ आना? अर्जुन भारद्वाज के मस्तिष्क में धमाके होने लगे। देवराज चौहान और मोना चौधरी के बीच कुछ खास पक रहा है। उनके बीच कोई बेहद महत्वपूर्ण बात होने वाली है।
तभी उसने जुगल किशोर यानी रामन को अपनी कार से बाहर निकलते देखा। जुगल किशोर सतर्क निगाहों से हर तरफ़ देख रहा था। फिर देखते ही देखते उसने सड़क पार की और चोरी छिपे बंगले के गेट की तरफ़ बढ़ गया। अर्जुन भारद्वाज की निगाह जुगल किशोर पर टिकी रही। फिर उसने जुगल किशोर को चोरी छिपे भीतर प्रवेश करते देखा। जुगल किशोर आँखों से ओझल हो गया। उसी पल अर्जुन भारद्वाज कार से बाहर निकल आया। पंडित और बंसल भी बाहर निकले और अर्जुन भारद्वाज के पास पहुँचे। वो आदमी भीतर गया। बंसल ने कहना चाहा, Mona Chaudhary देवराज चौहान के पास क्यों आई है? पंडित ने पूछा। अर्जुन भारद्वाज के चेहरे पर अंधेरे में भी कठोरता नज़र आ रही थी। मैं तुम दोनों को इस बारे में कुछ बताने जा रहा हूँ, जो कि अब बताना ज़रूरी हो गया। अर्जुन भारद्वाज ने कहा। दोनों की निगाह अर्जुन भारद्वाज पर जा टिकी। आज दिन में देवराज चौहान अपने साथियों के साथ और Mona Chaudhary अपने लोगों के साथ जुहू बीच के सेफ़ बैंक में गए। वहाँ पर देवराज चौहान ने क्या किया, मैं नहीं देख पाया। परंतु Mona Chaudhary लॉकर वाली जगह बेसमेंट में गई थी। इससे अब मैं सोच सकता हूँ कि देवराज चौहान भी लॉकर्स में गया होगा। दोनों किसी लॉकर को लूटना चाहते हैं, अर्जुन भारद्वाज ने कहा। यह ये बात आप क्यों कह रहे हैं? पंडित ने कहा, क्योंकि अब देवराज चौहान और Mona Chaudhary आपस में मिल रहे हैं। उनके मिलने की कोई भी वजह, मैंने कहा है कि वो बैंक का एक लॉकर लूटना चाहते हैं। अर्जुन भारद्वाज के होठों से दरिंदगी भरी आवाज़ निकली। पंडित फिर कुछ नहीं पूछ सका। उस लॉकर में ऐसा कुछ है जिसकी दोनों को ज़रूरत है, परंतु दोनों ने बैंक में एक दूसरे को पहचान लिया। अब सवाल यह है कि ये दोनों एक दूसरे को बैंक में डकैती नहीं करने देंगे। इसी मामले में अब इनके बीच बात होगी। अर्जुन भारद्वाज ने कहा, आप ठीक कह रहे हैं सर जी, बंसल क्या उठा। हमें अभी के अभी भीतर जाना होगा और उनकी बातें हैं, लेकिन हमसे पहले वो भीतर जा चुका है जिसका पीछा करते हम यहाँ तक। वो हरामजादा रामन है, लेकिन वो भी उनकी बातें सुनना चाहता। रामन कौन है? पंडित ने पूछा। चंद पल चुप रहकर अर्जुन भारद्वाज बोला, तुम लोग अभी रामन को समझ नहीं पाओगे। जो काम मैं कह रहा हूँ उसकी तरफ़ ध्यान दो। हम लोग अपने अपने तौर पर भीतर जाएँगे, उनकी बातें सुनेंगे। ये काम बहुत महत्वपूर्ण है, कोई भी बात दिमाग से खिसकने ना पाए। दोनों ने सहमति से सिर हिलाया। रामन मिले तो कह देना कि वो चुप रहे, जो काम करना है वो करे और निकल जाए यहाँ से। वो मानेगा हमारी बात को? उसके बा, उसका बाप भी मानेगा। अर्जुन भारद्वाज का चेहरा खूंखारता से भर उठा। मेरे हाथ लगने दे उसे। बंसल चाहकर भी नहीं पूछ सका कि इस केस की पार्टी कौन है। तीनों बंगले के गेट की तरफ़ बढ़ गए। Mona Chaudhary महाजन और पारसनाथ ने भीतर प्रवेश किया। भीतर बैठे सबकी निगाह उनकी तरफ़ ही थी। बाकेलाल राठौर के हाथ में दूध का गिलास था और रुस्तम राव कॉफ़ी का प्याला लिए हुए था और कोई भी कॉफ़ी नहीं पी रहा था। देवराज चौहान के हाथ में सुलगती सिगरेट थी। चेहरे पर शांति के भाव थे। पल भर सब पर निगाह मारती Mona Chaudhary ठिठकी फिर आगे बढ़ गई। वो तीनों भी खाली पड़े सोफे पर जा बैठे। Mona Chaudhary ने देवराज चौहान की तरफ़ देखा। कॉफ़ी बनाऊँ क्या? जगमोहन ने सामान्य स्वर में पूछा। नहीं, हमसे बात करने आए Mona Chaudhary ने कहा। जगमोहन ने दोबारा नहीं पूछा। हमारे और तुम्हारे रास्ते एक हो गए देवराज चौहान, Mona Chaudhary बोली। ये उसी की वजह से हुआ है जिसने हम दोनों को एक ही काम एक ही वक्त पर दे दिया। हाँ, ये उसकी गलती रही। बाकेलाल राठौर ने गर्मा गर्म दूध का घूंट भरा। मलाई और बढ़िया डालो जगमोहन जी।
जगमोहन बांकेलाल को राठौर को देखकर मुस्कुराया। अब तुम क्या चाहते हो देवराज चौहान? वही जो तुम चाहती हो। साफ़ बोलो। यह डकैती हम में से कोई एक नहीं कर सकता। हम दोनों को मिलकर ही करनी होगी, वरना डकैती नहीं होगी। तुम ठीक कहते हो, मोना चौधरी ने सिर हिलाया। तो हम दोनों को मिलकर ही ये काम करना चाहिए। तुम क्या मुकुट उसी के लिए ले रहे हो जिसके लिए तुमने लेना है? हाँ, मेरा काम मुकुट उस तक ही। तुम ये काम क्यों कर रहे हो? मोना चौधरी ने पूछा। मेरी कोई मजबूरी, तुम्हारी उस मजबूरी को क्या मैं जान सकती हूँ? देवराज चौहान ने मोना चौधरी को देखा, फिर उसे मीतचंद की सारी बात बता दी। उन सबने मीतचंद वाली उस लड़की की बात सुनी। तो अब वो लड़की अपने घर पहुँच चुकी है? हाँ। फिर तुम क्यों उसका काम? उसने कहा है कि अगर मैंने उस तक मुकुट नहीं पहुँचाया तो वो उस लड़की को मार देगा, देवराज चौहान ने शांत स्वर में कहा। फिर भी तुम उसका अपहरण करने वाले तक उस हत्यारे तक आसानी से पहुँच सकते। तब तक वो लड़की तो मर चुकी होगी, जगमोहन ने तीखे स्वर में कहा। मैं चाहता हूँ कि उस लड़की पर कोई आँच ना आए। देवराज चौहान के होंठ बिछ गए। तो इस वजह से तुम उस मुकुट को हासिल करना चाहते हो? हाँ। और तुमने मुकुट को पहचा पहुँचाना कहाँ है? मोना चौधरी ने पूछा। ये बात मुझे तब पता चलेगी जब मुकुट हासिल करके मैं उसे फ़ोन करूँगा। किसे? टीनू को। कौन टीनू? जिससे मीतचंद एक बार मिला था। टीनू के फ़ोन ही मीतचंद को आते थे। मीतचंद का कहना है कि यह आदमी नकली दाढ़ी मूछ लगाए हुए था। मोना चौधरी गंभीर निगाहों से देवराज चौहान को देख रही थी। अंडरवर्ल्ड की दो शक्तियाँ आमने सामने मौजूद थी। कभी भी कुछ भी हो सकता था या फिर कुछ भी नहीं हो सकता था। तो तुम मुकुट हासिल करने के बाद दाढ़ी वाले टीनू को फ़ोन करोगे? देवराज चौहान ने मोना चौधरी को देखा, जबकि मैं सीधे उसके मालिक को फ़ोन करूँगी। मैं टीनू को ही फ़ोन करूँगा। देवराज चौहान के समय दृढ़ता की झलक थी। मोना चौधरी के चेहरे पर सोच के भाव उभर आए थे। तुम बोलते हो कि तुम दोनों को एक ही आदमी ने काम दो। बाकेलाल राठौर की गंभीर निगाह दोनों पर गई। सबकी निगाह बाकेलाल राठौर की तरफ़ उठी। हमारी बात का जवाब तो दो हो। हाँ, महाजन बोला, वो एक ही आदमी है। तब तो पहले उसी आदमी से बात कर लो कि हमारी गाड़ी किधर को अटक गई है। मोना चौधरी के चेहरे पर सोच के भाव गहरे हो गए थे। बाकेलाल ठीक कह रहा है। पारसनाथ ने मोना चौधरी को देखा। ठीक है, मैं उससे बात करके देखती, मोना चौधरी ने कहना चाहा। किससे? देवराज चौहान ने पूछा। जिसने मुझे काम सौंपा है। ऐसे नहीं, मुझसे वैसे ही बात होनी चाहिए जैसे पहले हुई थी। टीनू मीतचंद को फ़ोन करेगा। मीतचंद अपने साड़ू अमित कुमार से, अमित ठाकुर से ये बात करेगा और अमित ठाकुर सोहनलाल को फ़ोन करेगा। देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा। मोना चौधरी की निगाह पारसनाथ और महाजन की तरफ़ गई। महाजन ने मोना चौधरी को देखकर सहमति से सिर हिलाया। बाप, रुस्ता राव ने गंभीर स्वर में मोना चौधरी से कहा, अब क्या सोचती है तुम? मैं उससे बात करती हूँ। कहने के साथ ही मोना चौधरी उठी और वहाँ से इतनी दूर हो गई कि उसकी बातें कोई ना सुन सके। देवराज चौहान ने सिगरेट सुलगाकर कश लिया। महाजन और पारसनाथ की नज़रें मिली। बाकेलाल राठौर ने गर्मा गर्म दूध का घूंट भरा। जगमोहन ने आज तो मलाई दिल खोल के डाली हो दूध में। कईयों की निगाहें मोना चौधरी की तरफ़ उठी। वो बात कर रही थी फ़ोन पर। देवराज चौहान आराम से बैठा कष्ट ले रहा था। पाँच मिनट बाद ही मोना चौधरी वापस लौटी और बैठते हुए बोली, अभी सोहनलाल का फ़ोन आएगा। उसके बाद उस बच्ची को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। सोहनलाल ने मोना चौधरी को देखते हुए कहा, नहीं, बेशक देवराज चौहान उस तक हीरा पहुँचा पाए।
या नहीं? हाँ, मोना चौधरी ने सिर हिलाया। इस बात की गारंटी तुम ले रही हो मोना चौधरी? जगमोहन क्या उठा। ये सब बातें मेरी उससे हो चुकी हैं। अब बात साफ हो गई थी। मीरचंद की बेटी बबली इस मामले में सुरक्षित हो गई थी। तभी मोना चौधरी ने देवराज चौहान से कहा, मेरे साथी कहते हैं कि ये सब तुम्हारी चाल भी हो सकती है। देवराज चौहान मुस्कुराया, तुम्हारे साथ ही नहीं, तुम भी ऐसे ही सोच रही हो, देवराज चौहान ने कहा। हम तीनों को ऐसा भी लगता है कि अब तो तुमने बीच में आकर उस लड़की की जान बचा ली, देवराज चौहान बोला। ठीक कहा ना मैंने? तो तो अब हम कुछ भी कर सकते हैं, बात हम पर नहीं आएगी। मोना चौधरी का चेहरा कठोर हो गया, सिकड़ी हुई आंखें देवराज चौहान पर ही। परंतु मैं अब भी अपनी बात पर अडिग हूँ कि मैंने वो मुकुट उस आदमी तक पहुँचाना है। तुम मुझे इस मामले से बाहर कर रहे नहीं, तुम भी तब मेरे साथ रहोगी, देवराज चौहान ने कहा। पर मैं चाहती हूँ कि तुम मुकुट मुझे दो और अपने रास्ते पर आओ, जाओ, मुकुट मैं ही उसके हवाले। मेरे बाप ऐसा हो ही नहीं सकता, रुस्ता राव सिर हिलाता क्या उठा। जगमोहन के चेहरे पर मुस्कान उभरी। तन्ने बिल्कुल ही ठीक कहो, ऐसे नहीं हो सकता। वो क्यों? महाजन ने पूछा। बाद में अगर मोना चौधरी मुकुट लेकर रफू चक्कर हो गई तो? जगमोहन ने कहा। मोना चौधरी लंबी सांस लेकर बोली, तो तुम लोगों को मुझ पर विश्वास नहीं? बात विश्वास या अविश्वास की नहीं है, देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा। यह ठीक है कि तुम तुमने उससे बात कर ली है कि वो लड़की को कुछ नहीं कहेगा, परंतु इससे हम मामले से बाहर नहीं हो गए। वो मुकुट तो उस तक पहुंचाना हमारा काम भी है। जब मुकुट उस तक पहुँच जाएगा तो मेरा काम खत्म हो जाएगा, तुम सब मेरे साथ रह सकते हो। ये बात तुम ठीक नहीं कह रहे देवराज चौहान। मैं मोना चौधरी, उस आदमी ने तुम्हें हायर किया इस काम के लिए, जबकि मुझे उसने जबरन इस काम में डाला है। उस लड़की की जान पर बनाई थी। अगर मैं डकैती के लिए तैयार नहीं होता तो वो लड़की को भी मार सकता था। ऐसे में मेरा फ़र्ज़ है कि अपने सामने उसे वो मुकुट लौटाऊं, ताकि मेरे दिल को सुकून मिले कि मैंने ये काम ठीक तरह से पूरा कर दिया है। लॉकर से सोहनलाल उस मुकुट को निकालेगा। हाँ, परंतु वहाँ ताला खोलने वाला मेरा आदमी भी मौजूद रहेगा। सोहनलाल की आंखें सुकड़ी। तुम्हारा आदमी? देवराज चौहान ने मोना चौधरी को देखा। हाँ, मेरा आदमी। उससे उन दोनों में झगड़ा हो सकता है? यही मैं कहती हूँ देवराज चौहान कि उन दोनों में झगड़ा भी हो सकता है। बेहतर होगा कि तुम अपने लॉकर रूम में तुम क्यों नहीं सोहनलाल को बाहर रखते? मोना चौधरी ने कहा। मेरा आदमी मुकुट बाहर ले आएगा। सोहनलाल ही ये करेगा, देवराज चौहान बोला। नहीं, मेरा आदमी ये करेगा, मोना चौधरी ने दृढ़ स्वर में कहा। एकाएक वहाँ सन्नाटा छा गया। सिर्फ सांसों की आवाज़ें ही सुनाई देने लगी थी। हर कोई एक दूसरे को देख रहा था। इस बात पर बात अड़ गई थी। कुछ पलों की शांति के बाद देवराज चौहान बोला, तुम अच्छी तरह जानती हो कि सोहनलाल मेरा खास, तुम्हारा खास बंदा है, तभी तो नहीं करेगा। मोना चौधरी दृढ़ता भरे स्वर में बोली, तुम्हारा खास आदमी लॉकर से मुकुट निकाल कर मुझे तो देगा नहीं, वो तुम्हें ही देगा, और मेरा आदमी मुझे देगा। ये फ़र्क है तुम्हारे और मेरे आदमी में। बात रुक चुकी थी। तभी पारसनाथ अपने सपाट चेहरे पर हाथ फेर कर हाथ फेरता क्या उठा, मैं कुछ कहूँ? बोल बाप।
इस तरह एक आदमी भीतर नहीं जा सकता क्योंकि दोनों एक दूसरे पर शक कर रहे हैं। तुम लोगों ने योजना बना ली? हाँ। क्या है तुम्हारी योजना? पारसनाथ ने Mona Chaudhary को देखा, Mona Chaudhary ने सिर हिलाया। पारसनाथ ने Mona Chaudhary की बनाई डकैती की योजना बता दी। ओह, यही योजना हमने बनाई है, जगमोहन बोला। तुम क्या कहना चाहते हो? मैं चाहता हूँ कि ये दोनों अपना एक एक आदमी भीतर छोड़ छोड़ दें, लॉकर खोल लें और मुकुट लाने वाला। एक एक आदमी? जगमोहन ने आके सिकुड़ी। हाँ, ज़ाहिर है तब उनके पास हथियार नहीं होंगे, ये हम चेक करके भेजेंगे। लॉकर रूम्स के भीतर जो भी दोनों में से एक पर हावी पड़ेगा, वो दूसरे को बेहोश करके लॉकर खोलकर मुकुट निकाल लेगा। जिसके हाथ मुकुट लग गया, दूसरा उससे छीनेगा नहीं, पारसनाथ ने कहा। सबकी निगाहें मिली। सवालिया निगाहों से वो एक दूसरे को देख रहे थे। मुझे मंजूर है ये बात, सोनलाल ने कहा। पर बस दूसरा वाला तुझसे ज़्यादा ताकतवर हुआ तो तुम्हारी ठां बोल जाएगी और मुकुट। मैंने बोला ना मुझे ये मंजूर है, सोनलाल ने गंभीर स्वर में कहा। देवराज चौहान ने Mona Chaudhary को देखा। मुझे भी यह बात मंजूर है, Mona Chaudhary ने कहा। दोनों बिना हथियार के भीतर जाएँगे, नीलू महाजन ने कहा। हाँ, बिना हथियार के ही वो दोनों भीतर जाएँगे। तभी सोनलाल के मोबाइल फ़ोन की बेल बजने लगी। यो Mona Chaudhary के आदमी का फ़ोन होवे, बाकेलाल अठर बोल पड़ा। सोनलाल ने स्विच दबाते हुए फ़ोन कान से लगाते हुए कहा, हेलो। सोनलाल, हाँ मैं अमित ठाकुर बोल रहा। पहचाना? आगे बोल। अब टी अभी टीनू ने मीतचंद को फ़ोन किया। टीनू ने उसे फ़ोन पर कहा कि अब उसके बच्चे से उसका कोई लेना देनी है, चाहे देवराज चौहान उसका काम करे या ना करे। अमित ठाकुर की आवाज़ सोनलाल के कानों में पड़ी। मतलब चाहे उसका काम करे या ना करे? हाँ, उसने फ़ौरन कहा है कि ये बात वो मुझे बता दे और मुझे कहे कि मैं अभी कभी सोनलाल को बता दूँ। समझा। सोनलाल गंभीर नज़र आ रहा था। ये सब क्या हो रहा है? क्या तुम लोग डकैती नहीं कर रहे? फालतू बातें मत पूछ। मैं फिर पूछ रहा हूँ कि हमें डकैती करने की अब ज़रूरत नहीं रही। टीनू ने तो मीतचंद को यही बताया और उसे कहा कि अभी मुझसे कह दे ताकि मैं तुम्हें खबर कर सकूँ। ठीक है। कहने के साथ ही सोनलाल ने फ़ोन बंद कर दिया। सबकी निगाह सोनलाल पर थी। सोनलाल ने देखते हुए सारी बात उसे कह दी। सबने सोनलाल की बात सुनी। बाप, रुस्ता राव ने मुस्कुराकर देवराज चौहान से कहा, अब तो तुम्हें डकैती से भी छुट्टी मिल गई है, लेकिन ये काम मुझे करना ही है क्योंकि मैंने किसी को मुकुट देने का वायदा किया है। देवराज चौहान बोला। तुम कोई धोखाधड़ी तो नहीं करने वाले? महाजन ने पूछा। मेरी तरफ से कोई धोखाधड़ी नहीं होगी, देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा। तुम अपनी कहो, हम यहाँ धोखाधड़ी करने नहीं आए। हमने कल की रात तय की तय की है डकैती करने की, देवराज चौहान ने कहा। हमने भी कल की रात ही तय की है, Mona Chaudhary ने कहा। छोरे, कल डकैती होवेगी? होने दे बाप। लॉकर से जिसके पास भी मुकुट आएगा उसके मुकुट खींचने वाली बात नहीं होनी चाहिए, जगमोहन ने कहा। ये बात हमें अपनी जगह और तुम लोगों को अपनी जगह तय करनी है। पारसनाथ ने अपने शब्दों पर जोर दिया। ठीक है, लॉकर्स के भीतर दोनों ताला खोलने वालों में कोई झगड़ा नहीं होगा। सबकी निगाहें आपस में मिली। मेरे ख्याल में अब हमें डकैती की योजना पर विचार कर लेना चाहिए, महाजन ने कहा। ज़रूर बाप, मारे को तो। तभी देवराज चौहान क्या उठा। डकैती की योजना में खास कुछ नहीं है, इसके बारे में तो आधा घंटे ही काफ़ी होगा। देवराज चौहान की नज़र Mona Chaudhary पर जा टिकी। अगर तुम जुगल किशोर के बारे में जान लो तो ज़्यादा बेहतर होगा। बताओ, Mona Chaudhary के होटल। शर्त वही है, पहले तुम उस आदमी के बारे में बताओ जिसने तुम्हें ये काम सौंपा है। देवराज चौहान को देखते Mona Chaudhary कह उठी, तुम्हें मैं इसलिए उसका नाम नहीं बता रही कि फुर्सत पाते ही तुम कहीं उस पर ना चढ़ जाओ कि अगर वो कभी मीतचंद की लड़की का कुछ नहीं बिगाड़ेगा तो मैं इसकी तरफ़ देखूँगा भी नहीं। पक्का? पक्का। दोनों ने एक दूसरे की आँखों में झांका। दोनों की आँखों में दृढ़ता की झलक थी। मैं किसी पर विश्वास नहीं करती, परंतु आज तुम पर विश्वास कर रही हूँ, मोना चौधरी ने कहा। मिलो जुलो कर काम करने हो तो विश्वास तो होना हो मोना चौधरी। बाकी लाल लौटर का हाथ अपनी मूछों पर गया। देवराज चौहान की निगाह मोना चौधरी पर थी। बोलो, तुम उसका नाम बताने वाली थी? देवराज चौहान ने पूछा। घोर पड़े। मोना चौधरी ने गंभीर स्वर में कहा, क्या सत्यप्रकाश घोर पड़े? ये कौन है? आज से तीस साल पहले मुंबई में टैक्सी चलाया करता था, परंतु तब दो चार सालों में ही उसकी किस्मत बदली, कुछ धंधे बदले और अमीर बनता चला गया। फिर उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। आज करोड़ों से कम की बात नहीं करता, मुंबई का जाना माना अमीर। मैं जानता हूँ इसे, सोनलाल क्या उठा। देवराज चौहान की निगाह सोनलाल की तरफ़ उठी। इसका बंगला कुरला में है ना? सोना, सोनलाल ने मोना चौधरी से पूछा। हाँ मोना चौधरी ने सिर हिलाया। मैं इससे मिल चुका हूँ। सोनलाल ने गहरी सांस ली। क्यों? देवराज चौहान ने पूछा। इसके पास तिजोरी थी, कहीं से उठाकर लाया था। वो किसी से खुल नहीं रही थी, इसलिए मुझे बुलाया था। तुमने खोली तिजोरी? हाँ पैसा मोटा लिया था, बीस मिनट में तिजोरी खोल दी थी। पैसे वाला बंदा है, बेशक हेरा फेरी के काम करता परंतु हर काम ईमानदारी से करता है। मेरे ख्याल से मीचन की लड़की को ये कुछ नहीं कहता। अगर तुम इसका काम इनकार भी कर देते तब भी। मतलब कि तुम्हें जानते हो भी ये तुम्हारे पास सीधा नहीं आया। इसने टीनू नाम के दाढ़ी वाले को आगे कर दिया। हाँ अब तो सारी बातें हमारे सामने जगमोहन बोला। देवराज चौहान ने सिगरेट सुलगाकर कश लिया। अब तुम समझ गए कि घोरपड़े क्या चीज़ है, कैसे वो करोड़पतियों में खेल रहा है, मोना चौधरी ने पूछा। देवराज चौहान ने सिर हिलाया। अब जुगल किशोर के बारे में बताओ। देवराज चौहान के गंभीर चेहरे पर मुस्कान बिखर गई। तो तुम जुगल किशोर के बारे में जानना चाहती हो? हाँ मैं जानना चाहती हूँ कि आखिर वो कौन है जो ढेर सारे करोड़ दे रहा है एक मुकुट खरीदने के लिए। मेरे ख्याल में तुम उसके बारे में ना ही जानो तो बेहतर होगा। क्यों? मोना चौधरी की आँखें सुकड़ी। कहीं तुम्हारा इरादा तभी एक एक जगमोहन की आँखें फैलती चली गई। चेहरे पर अजीब से भाव आ गए। वो सोफे से नीचे गिरते गिरते बचा। कईयों की निगाह जगमोहन की तरफ़ उठी। जगमोहन के चेहरे के भाव देखकर उसे देखने वाले हैरान हुए। इससे पहले कि कोई जगमोहन से पूछता कि क्या हुआ, वही देवराज चौहान से क्या उठा। मुझे याद आ गया जुगल किशोर के बारे में। याद आ गया? वो साला चिपकू जगमोहन के होठों से निकला। चिपकू? मैं उसे चिपकू ही कहता था। वो हरामी चिपकू। जगमोहन ने अपना माथा पकड़ लिया। मैं उससे कई बार मिल चुका हूँ। वो जुगल किशोर ही है। मैं पहले ही तुम्हारे कहने पर उसे क्यों नहीं पहचान पाया? उफ। मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि तुम उससे मिल चुके हो। देवराज चौहान मुस्कुराया। तब मुझे याद नहीं आया था, परंतु अब एकाएक ही याद आ मोना चौधरी को बताओ। क्या जुगल किशोर के बारे में? नहीं, उसके गुणगान तुम ही करो। जगमोहन ने कहकर आँखें बंद कर ली। देवराज चौहान ने मोना चौधरी से कहा, जुगल किशोर के बारे में जानकर कहीं तुम्हारा डकैती करने का इरादा ना बदल जाए। मोना चौधरी की निगाह देवराज चौहान के चेहरे पर रही। जुगल किशोर एक महाठग है, महाशातिर इंसान है। ठग है वो, महाजन के होठों से निकला। मोना की आँखें सिकुड़ी, वो सतर्क नज़र आने लगी। पारसनाथ की निगाह एकटक देवराज चौहान के चेहरे पर थी। देवराज चौहान ने कश लिया।
आगे बोलो, मोना चौधरी क्यों उठी तुमने कहा कि वो ठग है? हाँ। डकैती मास्टर देवराज चौहान जुगल किशोर को ठग कहता है। वो ऐसा ही है तभी उसे ठग कहता हूँ। क्या उसने तुमसे कुछ चुराने की? नहीं। उसने कोशिश की पर वो मुझसे ठगी नहीं कर पाया, देवराज चौहान ने कहा। परंतु जुगल किशोर नाम ही ठग है। जैसे भी हो वो पैसा हासिल करना चाहता है, किधर से भी आए वो पैसा हासिल करना चाहता है। तुमसे अगर उसने पचास रुपये या लाख रुपए लेने हों तो वो तब तक तुम्हारे पीछे रहेगा जब तक कि वो तुमसे ले क्यों ना ले। मेरा उससे अच्छा वास्ता पड़ चुका है, वो बहुत चालाक है, उसे पैसा लेना चाहता है, देना है नहीं। जगमोहन क्या उठा। तुम लोगों से वो कहाँ मिला? मोना चौधरी बोली, जैसे कि इस बार हम मिले वैसे ही दो तीन बार हमारे सामने आ चुका है। तो इस बार तुमने घोरपड़े से बात क्यों नहीं की? मोना चौधरी ने पूछा। घोरपड़ा हमारे सामने पड़ा ही कब है? देवराज चौहान ने कहा। घोरपड़े ने हमें दूसरे ढंग से डकैती के लिए तैयार किया। हमें अब पता चला कि वो जुगल किशोर के इशारे पर डकैती करवा रहा है। मोना चौधरी ने जगमोहन से कहा, जुगल किशोर पाँच करोड़ रुपए घोरपड़े को दिया है, ये बात तुमने ही बताई है मुझे। हाँ, परंतु पाँच करोड़ जुगल किशोर के पास कहाँ से आया? वो रुपया उसने घोरपड़े को कैसे दे दिया? इस बात का जवाब तो जुगल किशोर ही दे। तुमने कहा था कि जुगल किशोर जैसा ठग आदमी अपनी जेब से किसी को पैसा देने वाला नहीं। बिल्कुल सही कहा था। तो फिर उसने पाँच करोड़ घोरपड़े को कैसे दे दिया? मोना चौधरी ने अपने शब्दों पर जोर देकर कहा। कहा तो इसका जवाब जुगल किशोर ही दे सकता है, जगमोहन ने गंभीर स्वर में कहा। वहाँ चुप्पी सी ऊपर आई थी। बाप रुस्तराव बोला, यह भी तो हो सकता है कि वो किसी और के लिए काम कर रहा हो। नहीं, देवराज चौहान क्या उठा। जुगल किशोर ऐसा काम नहीं कर सकता, ना ही उससे कोई काम लेगा। नोट हाथ में आती जुगल किशोर फौरन वो शहर छोड़ देगा। डेढ़ घंटे में वो शहर से बाहर होगा। हैरानी है कि ऐसे इंसान ने घोरपड़े को कैसे पाँच करोड़ दे दिए। मोना चौधरी क्या उठी। बेबी, महाजन गंभीर स्वर में बोला, कोई बात तो है जो हमारी समझ में नहीं आ रही। हो सकता है, पारसनाथ ने सोच भरे स्वर में कहा, उसने पाँच करोड़ किसी से उधार ली हो कि वो घोरपड़े को दे। इस बात को भूल जाओ कि जुगल किशोर को कोई पाँच हज़ार भी उधार दे दे, जगमोहन बोला। मोना चौधरी के चेहरे पर भाव तेजी से बदल रहे थे। उसने पारसनाथ और महाजन को देखा, नजरें मिली और अभी जुगल किशोर का कहना है कि वो मुकुट उसे दे और करोड़ों की बाकी रकम ले, महाजन ने कहा। हो सकता हो उसी ने कोई बढ़िया हाथ मार दिया हो, बाकेलाल राठौर बोला। हाथ मारकर कोई पैसा इस तरह बर्बाद नहीं करेला बाप, रुस्तराव क्या उठा। तभी देवराज चौहान क्या उठा। किसके लिए तुम डकैती कर रही हो, जाना तुमने? हाँ, मोना चौधरी का गंभीर चेहरा रहा। क्या अब भी तुम डकैती करने को तैयार हो? डकैती को डकैती तो कल हो ही जाएगी, मोना चौधरी के दांत भिज गए। क्या मतलब? देवराज चौहान की आंखें सुकड़ी। तुमने डकैती पूछा है ना, वो तो कल हो ही जाएगी। मोना चौधरी ने देवराज चौहान को देखा। मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझा। देवराज चौहान के माथे पर बल पड़े। बाकी सबकी निगाह भी मोना चौधरी पर जा टिकी थी, जबकि पारसनाथ महाजन संभल गए थे। जुगल किशोर करोड़ करोड़ों की रकम और देगा, ये बात तुमने ही बताई थी। मुझे घोरपड़े ने ये बात कही थी, करोड़ों की बात। तो देवराज चौहान की निगाह मोना चौधरी पर थी। वो रकम अब मैं लूँगी। तुम? हाँ, लेकिन वो मुकुट तो तुमने घोरपड़े को देना। घोरपड़े ने मुझे कहा था कि इसमें जितने भी करोड़ आएंगे उसमें आधे मेरे होंगे। मतलब कि मैं इस काम में घोरपड़े के हिस्सेदार हो गई। ऐसे में घोरपड़े के इस धंधे में मेरा साथ रहना ज़रूरी हो जाता है, खासतौर से तब जबकि मैं जुगल किशोर के बारे में जान चुकी हूँ।
लेकिन मेरा इस धंधे से कोई वास्ता नहीं, देवराज चौहान बोला। हाँ तुम्हारा कोई मतलब नहीं। तुमने जो भी करना हो घोरपड़े के पास मुकुट पहुँचाने के बाद करना। देवराज चौहान के माथे पर बल पड़ गए थे। तुम मुकुट को घोरपड़, तुम मुकुट घोरपड़े को दे सकती हो। देवराज चौहान गंभीर हो गया था। दूसरे ही पल घोरपड़े मुकुट को मेरे हवाले कर देगा, Mona Chaudhary मुस्कुराई। देवराज चौहान ने शांत भाव में सिर हिलाते हुए कहा, तुम्हें मुकुट का कोई दूसरा ही खरीदार, खरीदने वाला चाहिए होगा। मतलब तुम जुगल किशोर को मतलब जुगल किशोर लेने नहीं आएगा? किसी भी सूरत में नहीं। उसे अब तक मालूम भी हो गया होगा कि इस मामले में हम तुम आ चुके हैं। अगर तुम जुगल किशोर के बारे में सच कह रहे हो तो उसका मेरे सामने ना आना ही बेहतर। जुगल किशोर को ये सब कुछ मालूम हो चुका होगा। जगमोहन बोला, अब वो मुकुट लेने नहीं आएगा। छोरे, बाकेलाल अटर का हाथ मूछों पर जा पहुँचा। बोल बाप, मारे को लगो कि वो ठग इन्हें पैसा देकर मुकुट ले जाओ। आप उनको ये नहीं सोचना बाप। काय को? यह मामला Mona Chaudhary का होला बाप। हम लोगों ने मुकुट घोरपड़े को पकड़ा के खिसकेला है बाप। बाकेलाल लौटर सिर हिलाकर क्या उठा। बात तो तुम ठीक ही बोलो छोरे। तभी Mona Chaudhary उठी और पारसनाथ और महाजन भी खड़े हो गए। हम जा रहे हैं, Mona Chaudhary ने देवराज चौहान से कहा। कल का कोई टाइम फिक्स कर लेते, लेकिन कल के लिए बदर, बदरपुर सीमेंट मजदूर का इंतज़ाम भी वो मेरा ताला तोड़ने वाला कर लेगा। तुम्हारी बात हो गई उससे? यहाँ से सीधा उसी के पास जा रहे हैं, ये इंतज़ाम करने। उसके लिए बाएं हाथ का खेल है। Mona Chaudhary ने कहा, कल कितने बजे मिलना है? देवराज चौहान ने जगमोहन को देखा। मेरे ख्याल में नौ दस के बीच मिलना ठीक रहेगा। हम सबको डकैती की तैयारी करनी है, जगमोहन बोला। दस बजे हम लोग मिलेंगे, देवराज चौहान ने कहा। जगह होगी साइन की दफ्तर वाली बारह मंजिल इमारत की पार्किंग। Mona Chaudhary, महाजन और पारसनाथ बाहर निकल गए। उनके बीच खामोशी रही। बाहर कार स्टार्ट होने उनके उसके जाने की आवाज़ आई। Mona Chaudhary को साथ मिलाकर हमने अच्छा किया, सोहनलाल बोला। अगर वो ठीक हो चलेला तो बाप, वो ठीक चल रही है, देवराज चौहान ने सोच भरे स्वर में कहा। अभी तक तो लगता है ऐसे ही है। जगमोहन ने देवराज चौहान को देखा। भाई जगमोहन, तूने आज दूध में मलाई बहुत बढ़िया डालो, आज तो दूध पी के मज़ा आ गयो। रात का एक बज रहा है, सोहनलाल बोला। सुबह जल्दी उठना है, मैं यहीं पर रहूँगा। आप उन लोग भी इधर ही रह बाप, कल हम डकैती करने जा रहे हैं। देवराज चौहान की निगाह सब पर गई। डकैती की योजना सब सुन चुके हैं, योजना पर ध्यान दो कि अगर किसी को कोई कमी नज़र आती है तो बताए। अर्जुन भारद्वाज, बंसल, पंडित बहुत सावधानी से भीतर घुसे थे। एक तो बंगला देवराज चौहान का था, देवराज चौहान भीतर था। जगमोहन और सोहनलाल भी भीतर थे, साथ में बाकेलाल राठौर और रुस्तम राव भी थे, जिन्हें उन, उनमें से कोई नहीं जानता था। और अब Mona Chaudhary, महाजन, पारसनाथ भी भीतर थे। Mona Chaudhary का बंगले पर आना सबके लिए हैरानी की बात थी। दो अंडरवर्ल्ड डॉन का एक ही जगह इकट्ठे होना महत्वपूर्ण बात थी। अर्जुन भारद्वाज, बंसल और पंडित ये बात नहीं जानते थे, परंतु जुगल किशोर काफ़ी हद तक मामले को समझ गया था। जुगल किशोर इस बात को लेकर यह समझा था कि वे दोनों बैंक में मिले। दोनों तिरसठ नंबर लॉकर के बारे में जानकारी इकट्ठी कर रहे थे। ये बात एक दूसरे को पता चल गई कि अब कोई एक तो लॉकर खोल नहीं सकता था, क्योंकि दूसरे लोग बैंक पर नज़र रखते। यही वजह थी इन लोगों की मुलाकात की कि दोनों कैसे साथ काम करें कि तिरसठ नंबर लॉकर का मसला हल हो सके। जबकि जुगल किशोर जानता था कि इन दोनों के पीछे घोरपड़े का हाथ है, कहीं उसके बारे में देवराज चौहान Mona Chaudhary को ना बता दे और Mona Chaudhary उसके बारे में घोरपड़े को ना बता दे।
यही बात जुगल किशोर को खाए जा रही थी। जुगल किशोर बंगले का सदर द्वार पार करता ही खिड़की के सामने रुका और वहाँ से भीतर देखने लगा। खिड़की पर जाली लगी थी, शीशे के पल्ले खुले हुए थे। वहाँ से वो सब कुछ देख सुन सकता था। वैसी ही खिड़की सदर द्वार से पहले भी पड़ती थी, जो कि वहाँ से जुगल किशोर को नज़र इसलिए नहीं आई थी कि बीच में आगे पीछे करके दो पिलर आ रहे थे। पंडित बंसल ने भीतर होते हुए जुगल किशोर का अक्स पहचाना, फिर कारों की ओट में होते हुए धीमे धीमे उस खिड़की पर जा पहुँचे थे और भीतर का नज़ारा देखने लगे थे। अर्जुन भारद्वाज गेट पर ही छिपकर अंधेरे का सहारा लेकर दो मिनट तक भीतर हर तरफ़ देखता रहा। कुछ दूरी पर सदर द्वार था, उसके बाद आता था जहाँ सिर्फ़ एक बल्ब जल रहा था। उसके बाद कारों की लाइनें लगी हुई थी। कारों की लाइन के बाद छोटा सा बगीचा था जिसमें फूल पौधे लगे हुए थे और भारी दीवार के भीतर की तरफ़ चार पाँच फैले हुए पेड़ लगे हुए थे। बाहर से सब कुछ पूरी तरह बंगले के भीतर नहीं देखा जा सकता था। अर्जुन भारद्वाज को जुगल किशोर की तलाश थी। पंडित बंसल को तो उसने देख लिया था। फिर जुगल किशोर भी नज़र आ गया जो कि सदर दरवाजे के पास खिड़की की ओर में झुका हुआ खड़ा भीतर देख रहा था। उसको लग रहा था कि वह अकेला है। यही वजह थी कि वो विश्वस्त लग रहा था। अर्जुन भारद्वाज के दांत पिच गए थे। उसके लिए वो जुगल किशोर नहीं, रामन था। पूर्व जन्म के भीमा का खास आदमी। महागुरु के आ जाने से अर्जुन भारद्वाज को पूर्व जन्म के पुजारी की यादें ताज़ा हो चुकी थी। परंतु इस समय अर्जुन भारद्वाज को भी भीतर की बातें सुननी थी कि देवराज चौहान और Mona Chaudhary भीतर क्या बातें कर रहे हैं। रामन उसके सामने था। जुगल किशोर यानी रामन से तो वो बाद में भी निपट सकता है, पहले भीतर की बातें जान लेना आवश्यक था। अर्जुन भारद्वाज ने अपनी जगह छोड़ी और दीवार की तरफ़ अंधेरे में दीवार के साथ आगे बढ़ने लगा। बंगले पर दरबान नहीं था। उसकी शायद देवराज चौहान ने ज़रूरत ही महसूस नहीं की थी। दीवार के साथ आगे बढ़ता गया अर्जुन भारद्वाज दूर से ही सदर द्वार पार करता चला गया। बीच में झाड़ियाँ, फूलों की क्यारियाँ भी आईं। अर्जुन भारद्वाज सदर दरवाजे को पार करता जुगल किशोर को भी पार कर गया। जिस खिड़की पर जुगल किशोर मौजूद था, उससे बारह फीट आगे वैसी ही खिड़की और भी थी। अर्जुन भारद्वाज वहाँ पहुँचा, भीतर झांकने लगा। सब नज़र आए, उनकी बातें भी उसके कानों में पड़ने लगी। खुद को अंधेरे में समेटे समेटे अर्जुन भारद्वाज की निगाह भीतर टिक चुकी थी, परंतु एक निगाह बारह फीट आगे खिड़की पर मौजूद जुगल किशोर पर थी। अर्जुन भारद्वाज दबे पाँव धीमी गति से जुगल किशोर की पीठ पर पहुँचा और पलक झपकते ही बाएँ हथेली को आगे करके उसके होठों पर चिपका दी कि चीख न सके और दाएँ हाथ की रिवॉल्वर उसकी कमर में धंसा दी। जुगल किशोर जोरों से फड़फड़ाया, चुप रहो। अर्जुन भारद्वाज भिचे सर में गुर्रा उठा। जुगल किशोर को समझ नहीं पाया कि उसके साथ क्या हो गया है। Mona Chaudhary महाजन पारसनाथ बाहर आने वाले हैं। क्या तुम उनके सामने सामने पढ़ना चाहते हो? जुगल किशोर कसमसा कर रह गया। जवाब दो। जुगल किशोर ने इनकार में सिर हिलाया। देवराज चौहान के सामने पढ़ना चाहते हो? जुगल किशोर ने पुनः इनकार में सिर हिलाया। मैं तुम्हारे चेहरे पर से हथेली हटाने जा रहा हूँ। अब चीखे तो देवराज चौहान और Mona Chaudhary के सामने पड़ जाओगे। अर्जुन भारद्वाज ने हथेली हटा ली। जुगल किशोर ने गहरी गहरी साँसें ली, वे पलटकर अर्जुन भारद्वाज को देखा। अंधेरे में अर्जुन भारद्वाज स्पष्ट तो नहीं दिखा, फिर भी उसने उसे पहचान लिया, जिसे उसने पुलिस वाला समझा था। तुम? जुगल किशोर ने दबे स्वर में कुछ कहना चाहा। चुप रहो। अर्जुन भारद्वाज के होंठों से गुर्राहट निकली। हम बाहर चलकर बात करेंगे। मेरी रिवॉल्वर का ध्यान देना जो तुम्हारी कमर से।
गोली चल गई तो तुम पकड़े। मेरी बात छोड़ रामन, तू अपनी सोच के अब तेरा। रामन? कौन? जुगल किशोर के होठों से निकला। तू कमीने। अर्जुन भारद्वाज दांत भींच कर क्या उठा। मैं रामन नहीं, मैं तो जुगल किशोर। चुप कर तू। अर्जुन भारद्वाज गुर्रा उठा। जुबान बंद रख अपनी। लेकिन मैं रामन, चुप करता है कि मैं तुझे देवराज चौहान Mona Chaudhary के हवाले कर दूँ। अर्जुन भारद्वाज ने दांत भींच कर कहा, मुझे उनके सामने किया तो तुम भी उनके सामने है। उन्होंने मुझे यहाँ देख लिया तो उसकी हवा निकल जाएगी साले। जुगल किशोर चौंका। पुलिस वाले का चेहरा चमका उसकी आंखों के सामने। क्या तुम पुलिस वाले? अर्जुन भारद्वाज ने कमर धसी नाल और धसा दी। करूँ तेरे को इन दोनों के हवाले? अर्जुन भारद्वाज का स्वर खूंखारता से भर उठा। अर्जुन भारद्वाज के लफ्ज़ों में दृढ़ता थी। जुगल किशोर ने चुप्पी साध ली। अर्जुन भारद्वाज ने बाएं हाथ से उसकी कमीज का कॉलर पकड़ लिया। जुगल किशोर कसमसा कर रह गया। तभी Mona Chaudhary, महाजन पारसनाथ वहां से बाहर निकले। अर्जुन भारद्वाज जानता था कि पंडित बंसल उन्हें बाहर आते देखकर अपनी जगह छोड़ चुके होंगे। देखते ही देखते वो तीनों एक कार में बैठे। कार बैक हुई, फिर सीधी होती हुई गेट से बाहर निकल गई। अर्जुन भारद्वाज इसकी योजना जान चुका था। इनके पीछे जाने का कोई फ़ायदा नहीं था। कल सुबह दस बजे साइन की बारह मंजिल की इमारत में पार्किंग में मिलना था। अगर ये लोग वहाँ से मिस हो गए तो अभी कोई समस्या नहीं। दोपहर को अपना अपना ताले खोलने वाले को सेफ बैंक के लॉकर रूम में पहुँचाने बैंक आएंगे। तब भी अगर मिस हो गए तो रात को बैंक में डकैती करने आएंगे। यानी कि अर्जुन भारद्वाज को अब इनकी परवाह नहीं थी। उसने खिड़की से भीतर जाकर वो पांचों बातों में व्यस्त थे। बाहर चल। अर्जुन भारद्वाज जुगल किशोर की कमीज़ का कॉलर पकड़े दबे स्वर में गुर्राया। चल रहा हूँ, मेरी कमीज़ का कॉलर तो कॉलर इसलिए पकड़ा है कि अंधेरे का फ़ायदा उठाकर तू कोई हरामी पन्ना दिखा दे। यार मैं तुम्हारी रिवॉल्वर के आगे कुछ नहीं। चुप कर, बाहर चल। अर्जुन भारद्वाज जुगल किशोर को इसी प्रकार बंगले से बाहर ले आया। पीछे पीछे बंसल और पंडित भी आ गए। सर जी, देवराज चौहान का Mona Chaudhary का मामला स्पष्ट हो चुका है। इन पर नज़र रखने की कोई ज़रूरत नहीं। इसका क्या करना है? बंसल ने अंधेरे में जुगल किशोर को घूरा। इसे साथ ले चलना है। अर्जुन भारद्वाज जुगल किशोर के कार की तरफ ढकेलता बोला, तुम दोनों मेरे साथ आओ। जुगल किशोर को लेकर वे अर्जुन भारद्वाज की कार तक पहुंचे। कार का ड्राइवर पास ही खड़ा था। इसकी अच्छी तरह तलाशी लो, अर्जुन भारद्वाज ने दांत भींच कर कहा। वो दोनों जुगल किशोर की तलाशी लेने में लग गए। तुम ये बात क्यों नहीं मानते कि मैं रामन नहीं जुगल किशोर हूँ? जुगल किशोर झुंझला कर बोला। लेकिन जुगल किशोर की तलाश तलाशी जारी रही। बंसल नीचे की तरफ तलाशी ले रहा था। उसे जुगल किशोर की दोनों पिंडलियों से बंधे एक एक चाकू मिला। दोनों चाकू पिंडली में बंधे अस्तर के बीच फंसाकर उस पर एक टेप लपेट रखी थी कि चाकू अपनी जगह टिका रहे। बाकी और कोई हथियार नहीं मिला जुगल किशोर से। सामने देवराज चौहान का बंगला है, हमें यहाँ से हटना होगा, अर्जुन भारद्वाज भींचे स्वर में बोला। गांधी मैदान में चलें, ज़्यादा दूर नहीं होगा वो। अर्जुन भारद्वाज ने रिवॉल्वर जुगल किशोर के पेट में टिका रखी थी। जुगल किशोर को तो हिलने का भी मौका नहीं मिल रहा था। आप लोग मानते क्यों नहीं कि मैं रामन नहीं जुगल किशोर? चुप कर जा, अर्जुन भारद्वाज दांत भींच कर क्या उठा। जुगल किशोर ने अपने होठ बंद कर लिए। बंसल पंडित, तुम लोग गांधी मैदान में पहुंचो। तभी फांस खड़ा ड्राइवर क्या उठा।
आप लोग गैरकानूनी काम कर रहे हैं, मैं आपके साथ नहीं आऊँगा। ठीक कहा तुमने। जुगल किशोर की हिम्मत बढ़ गई। अर्जुन भारद्वाज ने जेब से अपना आई कार्ड निकालकर ड्राइवर की तरफ़ बढ़ाया। ये मेरा कार्ड है, तुम देख लो। पुलिस वाले हो तुम? टैक्सी ड्राइवर के ऑटो से निकला। नहीं, प्राइवेट जासूस हूँ, सुपर डिटेक्टिव एजेंसी। दिल्ली के करोल बाग में मेरा ऑफ़िस है। मेरा नाम अर्जुन भारद्वाज है। टैक्सी ड्राइवर ने कार्ड लेकर देखा। अर्जुन भारद्वाज ने लाइटर की रोशनी जला दी। सब कुछ ठीक पाकर ड्राइवर पाँच सेकंड में ही कार्ड वापस करता बोला, समझ गया सर जी। अर्जुन भारद्वाज ने कार्ड जेब में डाला। तुम प्राइवेट जासूस हो? जुगल किशोर के होंठों से निकला। तुम लोग गांधी मैदान पहुंचो। जुगल किशोर को रिवॉल्वर के साय में रखे अर्जुन भारद्वाज पिछली सीट पर बैठ गया। ड्राइवर ने कार आगे बढ़ा दी। तो ये काम तुम्हें किसी ने सौंपा? तुमने सुना? मेरा नाम अर्जुन भारद्वाज है। अर्जुन भारद्वाज शब्दों को चबाकर बोला तो क्या तुम्हें नहीं लगता कि ये नाम तुमने पहले भी सुन रखा है? नहीं तो एक बार भी नहीं लगा। नहीं लगा। अर्जुन समझ गया कि रामन को अभी पूर्व जन्म याद नहीं आया है। कुछ ही देर में उनकी टैक्सी गांधी मैदान पर पहुँच चुकी थी। पीछे दोनों टैक्सियाँ भी आ पहुँची थी। टैक्सियाँ वहीं छोड़कर वो जुगल किशोर के साथ गांधी मैदान में चले गए। रात के दो बज रहे थे, परंतु गरीब लोग सोने के वास्ते इधर उधर बिखरे पड़े थे। उन्होंने एक स्ट्रीट लाइट के नीचे जुगल किशोर को खड़ा किया। रिवॉल्वर अर्जुन भारद्वाज ने जेब में डाल ली थी। जुगल किशोर मुँह लटका कर बोला, मैं कितनी बार कह चुका हूँ कि मैं रामन नहीं हूँ। ये अगर भागने की कोशिश करे तो रिवॉल्वर निकाल कर गोली मार देना, परवाह नहीं करना। अर्जुन भारद्वाज कठोर सर में बोला। पंडित और बंसल ने सिर हिलाया। अर्जुन भारद्वाज जुगल किशोर को देखते हुए क्या उठा तो तुम रामन नहीं हो? नहीं, मैं तो जुगल किशोर हूँ। वही जुगल किशोर जिसके बारे में देवराज चौहान और जगमोहन सबको बता रहे थे। जुगल किशोर सकपका उठा। वो तो देवराज चौहान यूँ ही मेरे बारे में बढ़ चढ़कर बता रहा था, मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ। तो तुम ऐसे इंसान नहीं हो? नहीं, पेट भरने के लिए क्या करते हो? इधर उधर से दो चार पैसे मार लेता हूँ कि वो पाँच करोड़ तुम्हारे पास कहाँ से आए? क्या? जो पाँच करोड़ तुमने घोरपड़े को दिए हैं, वो कहाँ से आए तेरे पास? अर्जुन भारद्वाज शब्दों को चबाकर क्या उठा। जुगल किशोर फ़ौरन कुछ नहीं कह सका। तभी अर्जुन भारद्वाज का हाथ घूमा और जोरों से घूसा जुगल किशोर के चेहरे पर जा पड़ा। जुगल किशोर के पैर उखड़ गए, वो चीख के साथ पीछे जा गिरा। पंडित और बंसल ने उसे उठाया और अर्जुन भारद्वाज के सामने खड़ा कर दिया। जुगल किशोर के होठों से खून की धारा बह रही थी। कैसे प्राइवेट जासूस हो तुम? सामने वाले पर हाथ उठाते हो? जुगल किशोर हो। होठों से निकला खून साफ़ करता हुआ क्या उठा? जानना चाहता है कि मैं कैसा प्राइवेट जासूस हूँ? अर्जुन भारद्वाज दांत भींच कर बोला, कैसा? जब मुझे ये पता चल जाए कि सामने वाला अपराधी है, जुर्मी है, उसने जुर्म किया है, परंतु अपनी समझदारी की वजह से पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ने वाला तो तब मैं उसे बड़े प्यार से एक कोने में ले जाता हूँ और गोली मार देता हूँ। किसी को खबर भी नहीं लगती कि ये काम मैंने किया है। जुगल किशोर ने सूखे होठों पर जीभ फेरी। आज पहली बार मैंने ये बात तुझे बताई है। पूछ क्यों? क्यों? क्योंकि तू रामन है। मैं तेरे को पहचान, लेकिन मैं रामन नहीं, मैं ये बात बाद में करेंगे। पहले ये बता वो पाँच करोड़ तेरे पास कहाँ से आए जो तूने घोरपड़े को दिया। जुगल किशोर को मनोहर पाटिल की बात बतानी पड़ी। अर्जुन भारद्वाज ने उसकी बात ध्यान से सुनी। वो सोने चांदी वाले मुकुट का मामला तूने शुरू किया? जुगल किशोर चुप रहा। अर्जुन भारद्वाज को देखता रहा।
तो ही वो मुकुट इस दुनिया में लाया था। भीमा ने उस मुकुट के साथ तेरे को इस दुनिया में भेज दिया था कि कहते कहते अर्जुन भारद्वाज ठिठका। यहाँ पंडित और बंसल भी थे। ये बात वो जानते तो उनके सिर भी घूम सकते थे कि वो क्या कह रहा है। तुम दोनों? अर्जुन भारद्वाज ने बंसल और पंडित से कहा, हम यहाँ कुछ बात करने वाले हैं। तुम उस तरफ़ और तुम उस तरफ़ इतनी दूर हो जाओ कि यहाँ की बातों को न सुन सको। परंतु नज़रें इस पर ही रखनी चाहिए कि ये भागे तो तुरंत इसे शूट कर सको। मैं नहीं भागना यार। पंडित और बंसल अलग अलग दिशाओं में दूर होते चले गए। रामन की बात बाद में करेंगे, पहले ये बताए कि घोर पड़े, वो मुकुट पा लेता है तो बाकी के करोड़ों रुपए कहाँ से देगा? जुगल किशोर के चेहरे पर उलझन सी उभरी। फिर चलाऊँ घूसा? अर्जुन भारद्वाज क्रूर सर में क्या उठा? मैं कहाँ से दूँ? मेरे पास तो है ही नहीं। जुगल किशोर ने भरे स्वर में कहा मतलब कि मुकुट तेरे हाथ से गया? अर्जुन भारद्वाज ने कहा, वो तो मैं किसी तरह ले लूँगा। कैसे? कोई चाल चलकर मैं मुकुट हत्या लूँगा। अब इस मामले में घोर पड़े नहीं, मोना चौधरी आ चुकी है, तुम उसे पार नहीं कर सकते। अर्जुन भारद्वाज क्या उठा, मैं मोना चौधरी को भी पार कर जाऊँगा अगर एक बार मुकुट लेकर मुझे भागने के लिए पाँच मिनट का वक्त मिल जाए, जुगल किशोर बोला। अर्जुन भारद्वाज ने जुगल किशोर को उस रोशनी में घूरा। तुम मोना चौधरी से ज़्यादा तेज़ भागने की कह रहे हो? अर्जुन भारद्वाज क्या उठा। तुमने अभी मेरा भागना देखा कहाँ है? अर्जुन भारद्वाज का दिमाग तेज़ी से चल रहा था, उसने एक सिगरेट सुलगाई। उससे लेकर जुगल किशोर ने भी सिगरेट सुलगा ली। मुझे नहीं लगता कि तुम मोना चौधरी के सामने मुकुट लेकर फरार हो। तुमने कभी मुझे कुछ लेकर भागते हुए देखा है? जुगल किशोर मुस्कुराया। अर्जुन भारद्वाज की निगाहें जुगल किशोर पर टिकी रही। मुझे सिर्फ़ पाँच मिनट दे दो कि मोना चौधरी अपनी जगह खड़ी रहे, मैं भाग जाऊँ। मेरे भागने के पाँच मिनट बाद वो दौड़े और मुझे पकड़ कर दिखा दे। अर्जुन भारद्वाज के होंठ सिकड़े रहे, वो जुगल किशोर को देखता रहा। जब मौका आएगा, तब मेरी हवा देखना। कितने खून किए अब तक तुमने? अर्जुन भारद्वाज ने पूछा। एक भी नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तुमने दो चार को तो ज़रूर मारा, कसम से। मैं खून खराबे वाली बातों में नहीं पड़ता। जहाँ भी ऐसा होने का चांस होता है, मैं वहाँ से निकल जाता हूँ। लगता तो नहीं कि ऐसे हो तुम, मैं ऐसे ही हूँ। अब अगर तुम्हें मोना चौधरी या देवराज चौहान अपने पीछे लगा देख लें तो? मोना चौधरी से तो बच जाता क्योंकि वो नहीं जानती कि मैं जुगल किशोर हूँ, परंतु देवराज चौहान से बचने में दिक्कत अवश्य आ जाती। देवराज चौहान के सामने तो पकड़ा जाता, तब तो मोना चौधरी भी जान जाती कि जो बात हुई नहीं, वो क्यों करते हो? लेकिन मैंने किसी का खून नहीं किया, ना ही करूँगा। करेगा क्यों नहीं? मैं तो सामने वाली पार्टी के पैसे पर नज़र रखता हूँ, उसकी जान पर नहीं। मतलब कि देवराज चौहान तेरे बारे में जो भी कह रहा था वो सच था, अर्जुन भारद्वाज ने पूछा। जुगल किशोर हिचकिचाया, जवाब दे, शायद वो ठीक ही कह रहा हो। जुगल किशोर ने गहरी सांस लेकर कहा। अर्जुन भारद्वाज ने कश लिया और फिर बोला, अर्जुन भारद्वाज के बारे में क्या जानते हो? तुम ही हो, तुमने अभी बताया। इसके अलावा और क्या जानते हो? तुम्ही ने बताया कि तुम दिल्ली में प्राइवेट जासूस का धंधा कुछ और? अर्जुन भारद्वाज का चेहरा सख्त होने लगा। और तो तुम ही बताओगे कि क्यों मेरे पीछे पड़े हो? जुगल किशोर आज सर में बोला, मैं तो तुम्हें जानता भी नहीं। पूर्व जन्म के पुजारी अर्जुन भारद्वाज को तुम नहीं जानते। अर्जुन भारद्वाज के दांत भिज गए। पूर्व जन्म? ये किस पूर्व जन्म की बात कर रहे हो तुम? जुगल किशोर के चेहरे पर अजीब से भाव उभरे। तो तुम्हें कुछ भी याद नहीं? ये सारा जन्म तो मुझे याद है, परंतु तुम किस पूर्व जन्म की बात कर रहे हो? जुगल किशोर के माथे पर बल उभर आए थे। अर्जुन भारद्वाज के माथे पर बल थे और नजरें जुगल किशोर पर थी। पिछले के पिछले पूर्व जन्म की मतलब कि बीते हुए तीसरे जन्म की। जुगल किशोर मुस्कुराया। हाँ तीसरे पूर्व जन्म की बात कर रहा हूँ मैं। जुगल किशोर हौले से हंसा। अब तुम मुझे पागल लग रहे हो, जुगल किशोर क्या उठा। तभी अर्जुन भारद्वाज का हाथ घूमा, जुगल किशोर के चेहरे पर जा पड़ा। जुगल किशोर थप्पड़ के झोंके में दो कदम पीछे हटा, सिगरेट उसके हाथ से छूट गई। अर्जुन भारद्वाज फिर उसके सिर पर पहुँचा। मेरा जवाब देने पर तुम हाथ क्यों उठाते? यह हाथ तेरे जवाब देने पर नहीं, तेरे हंसने पर उठा है। जब मैं जवाब पूछूँ तो हंसना मत। जुगल किशोर ने अपना गाल सहलाते हुए दाएँ बाएँ नज़र मारी। एक तरफ़ कुछ दूर पंडित खड़ा नज़र आया, परंतु दूसरी तरफ़ बंसल नहीं दिखा। परंतु जुगल किशोर जानता था कि वो भी पास में ही कहीं होगा। उन दोनों ने तुम्हें निशाने पर रखा हुआ है, अर्जुन भारद्वाज बोला। जुगल किशोर ने अर्जुन भारद्वाज से कहा, मैं नहीं जानता कि तुम किस तीसरे जन्म की, उस जन्म में तुम्हारा नाम रामन था। रामन? हाँ ये नाम तो मैं अपनी लाइफ में पहली बार सुन रहा हूँ, जुगल किशोर बोला। मैं ये बात इसलिए तुम्हारे साथ कर रहा हूँ, शायद तुम्हें कुछ याद आ जाए। पिछले तीसरे जन्म की बात इस तरह कैसे मुझे याद आएगी? जुगल किशोर ने अपने चेहरे की मुस्कान छिपाने की कोशिश की। मुझे भी इसी तरह आई थी कुछ दिन पहले। अर्जुन भारद्वाज दांत पीस कर क्या उठा? तुम्हें याद आई थी? हाँ और तुमने तीसरे जन्म को सच मान लिया। मानना पड़ा। अर्जुन भारद्वाज ने जुगल किशोर को घूरा। लेकिन तुम्हें बताई किसने? महागुरु ने। महागुरु? ये कौन साहब है? हमारे पूर्व के तीसरे जन्म के महागुरु जो कि पुजारी को तैयार करते हैं अपनी देख रेख में। अपने गुण, अवगुण अच्छा बुरा सब कुछ डालते हैं और आखिरकार उनमें से एक पुजारी को उस जन्म का पुजारी चुनते हैं। तब पहले वाले पुजारी का क्या करते हैं? पहला पुजारी जब खुद अपना पद त्यागना चाहता है तो उसकी जगह दूसरे पुजारी को तैयार किया जाता है। अच्छा पूर्व के तीसरे जन्म का पुजारी मैं था। तुम पुजारी? जुगल किशोर ने हैरानी से अर्जुन भारद्वाज को देखा। हाँ मैं ही माँ पुजारी था। सब पुजारी कहते थे मुझे। तो फिर तुम इस दुनिया में कैसे चले आए? तुम्हारी वजह से। अर्जुन भारद्वाज ने सुलगती निगाहों से जुगल किशोर को देखा। जुगल किशोर हड़बड़ा कर एक कदम पीछे हट गया। तुम्हारे भीमा की वजह से। भीमा? अर्जुन भारद्वाज क्या सॉरी। जुगल किशोर की आँखें सुपड़ी। क्यों? तुम्हें भीमा याद नहीं आया? नहीं, क्यों? तुम भीमा के कहने पर ही चांदी सोने का मुकुट लेकर उस दुनिया से इस दुनिया में आए थे। अर्जुन भारद्वाज गुर्रा उठा। मैं ये मुकुट इस दुनिया में लाया? हाँ तुम।
ये मुकुट जिसका, जिसकी देवराज चौहान और Mona Chaudhary का डकैती करने जा रहे हैं। हाँ उसी मुकुट की बात। लेकिन वो मुकुट तो मैंने मनोहर पाटिल के मुँह से पहली बार सुना था, जुगल किशोर बोला। तुम्हें कुछ भी याद नहीं आ रहा। याद है मुझे सब कुछ। रामन पिछले जन्म की बात, पिछले जन्म में भी मैं यही पैदा हुआ। मैं उसके पिछले जन्म की बात कर रहा हूँ जब भीमा ने अपने साथियों के साथ मिलकर उस किले को पत्थर में बदल दिया था। पत्थर में? हाँ किले की रानी जो कि मेरी पत्नी थी, वो भी पत्थर में बदल गई थी। वहाँ का हर नौकर, कर्मचारी, सेनापति सब पत्थर में बदल गए थे। किले में सिर्फ़ मैं ही था जो पत्थर में तब्दील नहीं हो सका था, अर्जुन भारद्वाज ने भिचे दांतों से कहा। जुगल किशोर के चेहरे पर दिलचस्पी के भाव जाग उठे। तुम क्यों नहीं पत्थर में बदले? क्योंकि मेरी कुछ ताकत थी। पुजारी बनते समय वो ताकतें महागुरु से सीखनी पड़ती हैं। उन्हीं ताकतों की वजह से मेरा कुछ नहीं बिगड़ा। और बाकी सब पत्थर बन गए। हाँ हैरानी है। ये सब कुछ भीमा ने किया, क्योंकि अगले दिन मेरी शादी रानी से होने वाली थी। भीमा खुद रानी से शादी करना चाहता था, लेकिन रानी ने उसे मना कर दिया। भीमा खुद पुजारी बनना चाहता था कि आखिर पलड़ा मेरा भारी रहे। आखिरी पलड़ा मेरा भारी रहा, मैं बन गया पुजारी। ऐसे में भीमा मेरे विरुद्ध कार्य करने लगा, मेरे कामों को बिगाड़ने लगा। अब तक तो जाने उसने क्या क्या कर दिया होगा। उस दूसरी दुनिया में? हाँ रामन, लेकिन मुझे तो नहीं लगता कि वो दुनिया कहीं भी हो सकती है। बकवास मत करो तुम। उस मुकुट का उस किले से क्या संबंध? अर्जुन भारद्वाज ने जुगल किशोर को घूरा फिर कहा, किले के लंबे चौड़े खूबसूरत लॉन में फूलों की क्यारियों के बीच से तीस फीट ऊँची मूर्ति बनी हुई है। लंबी चौड़ी मूर्ति। उस मूर्ति के सिर की जगह वो मुकुट धंसा हुआ था, जो कि आधे से ज़्यादा बाहर दिखाई देता था। किले को श्राप मिला हुआ था कि जब तक इस किले की रानी किसी ऊँचे आदमी से शादी नहीं कर लेती, तब तक वो मुकुट उस मूर्ति पर से ना उतारा जाए, वरना सब कुछ श्रापित होकर पत्थर में बदल जाएगा। मेरा पुजारी बन जाना, रानी का मेरे साथ शादी करने का विचार बनना, इन सब बातों से भीमा परेशान हो उठा और उसने वो खेल खेला जिसमें वो जीत गया। उसके बाद अर्जुन भारद्वाज ने वो सब बातें बताई। जुगल किशोर ने गंभीरता से सब सुना। मुझे हैरानी है कि मैं मुकुट लेकर इस दुनिया में आ गया। जुगल किशोर क्या उठा, तुम्हारे पीछे मुझे भी इसी दुनिया में मुकुट लेने आना पड़ा, ताकि भीमा मुख्य पुजारी बन जाए। हाँ वो पुजारी बना हुआ है। यह बात तुम्हें कैसे पता चली? महागुरु ने बताई। महागुरु तुम्हें अच्छी खबर दे रहे हैं? जुगल किशोर हंस पड़ा। क्या मतलब? महागुरु ने तुम्हारे सामने उतरकर तुमसे कहा कि सामने नहीं, नींद में आए थे। जुगल किशोर ने अर्जुन भारद्वाज को घूरा। नींद में, यानी कि सपने में आए थे महागुरु? जुगल किशोर ने पूछा। हाँ वो अर्जुन भारद्वाज कुछ बेचैन सा उठा। तो तुम्हें सपना आया कि वो सपना नहीं, हकीकत थी। महागुरु की कई सब बातें सच साबित हो चुकी है। देवा मिन्नो के अलावा उन्होंने जुगल किशोर जैसे महाठग के बारे में बताया था। अब तुम भी मिल गए। तुम सबको अब मैं पूर्व जन्म में प्रवेश एक बात कहूँ? जुगल किशोर व्यंग्य से कह उठा। अर्जुन भारद्वाज जुगल किशोर को देखने लगा। तुम अच्छे भले चलते फिरते इंसान से जाकर कहो कि रात को तुमने नींद में सपना देखा है और देखो वो उस सपने को क्या कहेगा। अर्जुन भारद्वाज के दांत पिच गए। वो सपना नहीं, हकीकत थी। वो हकीकत तुम्हें नींद में दिखाई दी है ना? अर्जुन भारद्वाज की निगाह जुगल किशोर पर रही। रात को नींद में देखे सपने की बत्ती बनाकर जेब में डाल लो अर्जुन भारद्वाज साहब। जुगल किशोर कड़वे सर में क्या उठा। और अब मुझ पर हाथ उठाने की हिम्मत मत करना, वरना मैं चिल्लाने लगूँगा। इस पार्क में ऐसे बहुत से लोग हैं जो मुझे बचा। अर्जुन भारद्वाज की निगाह जुगल किशोर पर ही रही, वो मुस्कुरा पड़ा। रामन। अर्जुन भारद्वाज ने जुगल किशोर के कंधे पर बाह रखी। तुम, मैं रामन नहीं, जुगल किशोर हूँ। जुगल किशोर ने कड़वे स्वर में कहा, मेरा वही मतलब था, मैं जुगल किशोर ही कहता हूँ अभी। जानते हो, इस तरह मैं किसके कंधे पर हाथ रखता हूँ? किसके? जिसे कत्ल करने के लिए जरा सा अंधेरे की तरफ़ ले जाना पड़ता है। जुगल किशोर उछल पड़ा, परंतु कंधे पर पड़ी अर्जुन भारद्वाज की बाह न हटा सका। मैं ऐसा नहीं होने दूँगा, तुम मुझे नहीं मार सकते, मैं रिवॉल्वर निकालूं? अर्जुन भारद्वाज ने शांत स्वर में कहा। जुगल किशोर का दिमाग तेज़ी से काम कर रहा था। वैसे तुम्हें उड़ाने का भी मेरा कोई इरादा नहीं है। जुगल किशोर की निगाह बार बार अर्जुन भारद्वाज की तरफ़ उठ रही थी। दोबारा कभी इस तरह तुम्हारे कंधे पर हाथ रखूँ तो मेरी बात खुद ही समझ जाना। अर्जुन भारद्वाज ने जुगल किशोर के कंधे से हाथ हटा लिया। बाँह हटते पाकर जुगल किशोर ने राहत की सांस ली। अर्जुन भारद्वाज उसे पागल सा इंसान लगा। तुम्हें सपने में ही बताया गया कि उस दुनिया के मुख्य पुजारी तुम हो। हो नहीं था। उस दुनिया से आने के बाद पुजारी की जगह खाली हो गई थी, इसलिए भीमा को पुजारी बनाना पड़ा। यार ऐसा सपना मुझे क्यों नहीं आता? जुगल किशोर ने कहा। तो मेरी कही बातों का असर तुम पर नहीं हुआ, तुम्हें कुछ भी याद नहीं आया? अर्जुन भारद्वाज ने पूछा। मैं तो पहले भी वही हूँ और अब भी वही हूँ, मैंने क्या बदलना है? ठीक है तुम रुको। अर्जुन भारद्वाज पंडित की तरफ़ बढ़ते हुए बोला, मैं पाँच मिनट में आया। मुझे जाने दो, मैं वहीं रहो। अर्जुन भारद्वाज ने सख्त स्वर में कहते पंडित की तरफ़ बढ़ते हुए जेब से मोबाइल फ़ोन निकाला और बंसल का नंबर मिलाने लगा। दो पलों के बाद ही दूसरी तरफ़ बेल बजने लगी। तीसरी बेल बजने पर उधर से बंसल की आवाज़ कानों में पड़ी। हाँ जी सर, मैं पंडित की तरफ़ जा रहा हूँ। अभी रामन मौका देखकर फरार होगा, उसे फरार होने देना। लेकिन सर वो फरार हो गया तो? उसे फरार हो जाने दो। देवराज चौहान और Mona Chaudhary कल क्या करने वाले हैं ये वो अच्छी तरह जान चुका है। ज़रूरत पड़ी तो कल बैंक के बाहर उसे पकड़ सकते हैं। समझ गया सर। अर्जुन भारद्वाज ने फ़ोन बंद करके जेब में डाल दिया। वो पंडित के पास पहुंचा, जुगल किशोर की तरफ उसकी पीठ थी। मुझे बुला लिया होता सर। पंडित क्या उठा। मैं ही उसे छोड़कर आया हूँ। आपने जो पूछना था वो पूछ लिया सर? कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मेरी बातों का जवाब उसके पास नहीं है, लेकिन मैंने रामन से मिल लिया। अर्जुन भारद्वाज गंभीर स्वर में क्या उठा। देवराज चौहान का ठिकाना भी मालूम हो गया, वो क्या कर रहा है। देवराज चौहान के कंधे से।
अर्जुन भारद्वाज के कंधे से पीछे जुगल किशोर पर नज़र मारता क्या उठा पंडित। वो अपने हाथ पाँव सीधे कर रहा है, सर। अभी वो भागेगा। क्या? पंडित चौंका। उसे भागने देना, उस पर गोली मत चलाना। ये आप क्या कह रहे हैं? इस तरह तो वो कल बैंक के आसपास वो फिर नज़र आएगा, समझ गए? हाँ सर, पंडित बोला। तो बंसल से कह, उसे फ़ोन पर कह, वो देखिए सर। पंडित के होठों से फुसफुसाहट निकली। धीरे धीरे उसके कदम गेट की तरफ़ बढ़ने लगे। साथ ही साथ अपने हाथ भी आगे पीछे घुमाया जा रहा है। वो सर, वो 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 भागा। अर्जुन भारद्वाज ने गर्दन घुमाकर पीछे देखा। एक पल के लिए वो जुगल किशोर को देख सका। वहाँ का कुछ लंबा रास्ता जुगल किशोर मिनटों में पार कर चुका था। जुगल किशोर पार्क से बाहर निकल चुका था। सर, उसके भागने की रफ्तार बहुत तेज़ थी। पंडित उलझन भरे सर में क्या उठा? बंसल को बुलाओ, चलो यहाँ से। अर्जुन भारद्वाज ने गंभीर स्वर में कहा, पार्क के गेट की तरफ़ बढ़ गया। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं पूर्व जन्म के अगले भाग में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।
You scared the shit out of me.